नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मेरा नाम है गणेश, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल टारगेट विद गणेश पर। दोस्तों, मुझे सारी NCERT एक्सप्लेन करनी है यहाँ पर, और आज से हम NCERT सीरीज में कक्षा छः की हमारे अतीत फर्स्ट बुक का फर्स्ट चैप्टर को पढ़ेंगे। डेली आपको चैप्टर वाइज क्लासेज मिलती रहेंगी, तो आप बने रहें। ये क्लास कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम एंड कक्षा छः के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में और सिविल सर्विस एग्ज़ाम में प्री प्लस मेंस एग्ज़ाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज से हम NCERT सीरीज में कक्षा छः की क्लास को। इसमें हम कक्षा छः से और बारहवीं तक की सभी NCERT बुक्स को पढ़ेंगे। इसकी पीडीएफ आपको अपने Telegram channel target with Ganesh पर मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, उससे ज्वाइन कर लें या फिर आप टेलीग्राम पर सर्च करके भी ज्वाइन कर लें। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारे अतीत फर्स्ट बुक को। फ्रेंड्स, इसमें ग्यारह चैप्टर हैं। आज हम चैप्टर फर्स्ट को पढ़ेंगे, क्या, कब, कहाँ और कैसे। मतलब पहले हमारे अतीत में क्या हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ और कैसे हुआ था, इसके पढ़ेंगे। और डेली आपको एक एक चैप्टर की क्लासेज मिलती रहेगी। कक्षा छः से बारहवीं तक कंटिन्यू आपको क्लासेज मिलेंगी। अपने YouTube channel target with Ganesh पर अपलोड की जाएंगी। Thank you दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। पहला चैप्टर है क्या, कब, कहाँ और कैसे। फ्रेंड्स, ये है रशीदा। ये लड़की का नाम है रशीदा। रशीदा बैठी अखबार पढ़ रही थी। अचानक उसकी निगाह एक सुर्खी पर पड़ी। सौ साल पहले वह सोचने लगी कि यह कोई कैसे जान सकता है कि इतने वर्षों पहले क्या हुआ था। फ्रेंड्स, दोस्तों, रशीदा के मन में सवाल चल रहा है कि इतने वर्षों पहले क्या हुआ था, सौ साल पहले क्या हुआ, इसको हम कैसे जान सकते हैं कि इतने वर्षों पहले क्या हुआ था। चलिए दोस्तों, इसका कैसे पता लगाएं, हम इसका कैसे पता लगाएं। यह जानने के लिए कि कल क्या हुआ था, तुम रेडियो सुन सकते हो, टेलीविज़न देख सकते हो या फिर अखबार पढ़ सकते हो। साथ ही यह जानने के लिए पिछले साल क्या हुआ था, तुम किसी ऐसे व्यक्ति से बात कर सकते हो जिसे उस समय की स्मृति हो, लेकिन बहुत पहले क्या हुआ था यह कैसे जाना जा सकता है, इसके बारे में आज अपन बात करेंगे। चलिए अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं? अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं फ्रेंड्स? अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है, जैसे लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे। हम आखेटकों, शिकारियों, पशुपालकों, कृषकों, शासकों, व्यापारियों, पुरोहितों, शिल्पकारों, कलाकारों, संगीतकारों या फिर वैज्ञानिकों के जीवन के बारे में जानकारियाँ हासिल कर सकते हैं। यही नहीं, हम यह भी पता कर सकते हैं कि उस समय बच्चे कौन से खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुना करते थे, कौन से नाटक देखा करते थे या फिर कौन से गीत गाते थे, लोग कहाँ रहते थे। मानचित्र फर्स्ट पृष्ठ पे आएगा वो, उसमें नर्मदा नदी का पता लगाओ। दोस्तों इसमें आपको नर्मदा नदी दिखाई दे रही होगी, मैं बताता हूँ आपको। इस नदी के बारे में हमें पता लगाना था इस मानचित्र में। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। कई लाख वर्ष पहले से लोग नर्मदा नदी के तट पर रह रहे हैं। जो ये नर्मदा नदी देखी अभी अपन ने, इस नदी के तट पर रह रहे हैं कई लाख वर्ष पहले से। यहाँ रहने वाले आरंभिक लोगों में से कुछ कुशल संग्राहक थे जो आसपास के जंगलों की विशाल संपदा से परिचित थे। अपने भोजन के लिए वे जड़ों, फलों तथा जंगलों के अन्य उत्पादों का यहीं से संग्रह किया करते थे। वे जानवरों का आखिर शिकार भी करते थे। इस नदी के किनारे रहते थे। दोस्तों अपने Telegram channel target with Ganesh को आप ज़रूर ज्वाइन कर लें। आपको इसकी पीडीएफ, नोट्स, यूपीएससी जो भी आप एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं उसमें लिख सकते हैं और आपको उसके नोट्स भी उपलब्ध कराए जाएंगे। फ्रेंड्स ज़रूर ज्वाइन करें टारगेट विद गणेश को। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अब तुम उत्तर पश्चिम की सुलेमान और कीरथर पहाड़ियों का पता लगाओ। इसी क्षेत्र में कुछ ऐसे स्थान हैं जहां लगभग 8000 वर्ष पूर्व स्त्री पुरुषों ने सबसे पहले गेहूं तथा जौ जैसी फसलों की उपजाना आरंभ किया था। दोस्तों इससे क्वेश्चन बनता है, पहले भी कई बार आ चुका है कि सबसे पहले कौन सी फसलों को उपजाना आरंभ किया था? गेहूं और जौ, गेहूं और जौ।
और उन्होंने भेड़, बकरी, गाय, बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। ये लोग गाँव में रहते थे। उत्तर पूर्व में गारो तथा मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियाँ का पता लगाओ। ये कुछ अन्य ऐसे क्षेत्र थे जहाँ कृषि का विकास हुआ। सबसे पहले कृषि का विकास क्या हुआ था? <clears throat> गारो, उत्तर पूर्व में जो गारो की पहाड़ियाँ हैं ना उत्तर पूर्व में, वहाँ पर जैसे देखो गारो की पहाड़ियाँ, और मध्य भारत में विंध्य की पहाड़ियाँ, मध्य भारत में विंध्य की पहाड़ियाँ, यहाँ पे कृषि का विकास हुआ था। और जहाँ सबसे पहले चावल उपजाया गया वे स्थान विंध्य के उत्तर में स्थित थे। यहाँ पर सबसे पहले चावल उपजाया गया था। दोस्तों सुलेमान और कीर्तकर पहाड़ी हैं इसमें, जैसा कि आपको दिखाई दे रही होंगी, यहाँ पर है सुलेमान और कीर्तकर पहाड़ियाँ। यहाँ सबसे पहले 8000 वर्ष पहले गेहूं और जौ की फसलें उपजाना आरंभ किया था सुलेमान और कीर्तकर पहाड़ियों पर। मानचित्र पर सिंधु तथा इसकी सहायक नदियों का पता लगाने का प्रयास करो। सिंधु और इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं, इसका मानचित्र में पता लगा सकते हैं। जैसे कि हम दोस्तों, जैसे कि ये सिंधु नदी जा रही है, आपको दिखाई दे रही होगी सिंधु नदी। इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं? झेलम, चेनाब, सतलज, ये सिंधु नदी की सहायक नदी है। रावी, ये सभी हैं जो सिंधु नदी की सहायक नदी है। सिंधु नदी यहाँ पर जा रही है, अरब सागर में जा कर के गिर जाती है। सहायक संधियाँ किसे कहते हैं? सहायक संधियाँ उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको एकदम सरल से समझाया जाएगा। आप आने वाली सभी वीडियोज़ को देखें और अपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सॉरी, सहायक नदियाँ उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं। सहायक नदियाँ जैसे छोटी-छोटी नदी, जैसे एक बड़ी नदी जा रही है, इसमें आके छोटी-छोटी नदियाँ मिल जाती हैं, कोई किधर से आती है, कोई किधर से आती है, और ये है बड़ी नदी। सहायक नदियाँ उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं, मतलब छोटी वाली नदियाँ एक बड़ी नदी में आकर मिल जाती हैं, तो छोटी वाली नदियों को बड़ी नदी की सहायक नदियाँ कहते हैं। लगभग सैंतालीस से वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। गंगा व इसकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ।
मानचित्र हम देख सकते हैं दक्षिण एशिया, आधुनिक भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका और अफगानिस्तान, ईरान, चीन, म्यांमार आदि पड़ोसी देशों को दर्शाता है। दक्षिण एशिया एक महाद्वीप से छोटा है, लेकिन विशालता तथा बाकी एशिया से समुद्रों, पहाड़ियों तथा पर्वतों से बटे होने के कारण इसे प्राय उपमहाद्वीप कहा जाता है। किसी दक्षिण एशिया को, दक्षिण एशिया को जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा, ये दक्षिण एशिया है, ये इधर समुद्र हैं, पहाड़ हैं, सभी से घिरा हुआ है, इसलिए इसे उपमहाद्वीप कहा जाता है। चलिए आगे चलते हैं फ्रेंड्स। गंगा व उसकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास कब हुआ? लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। गंगा नदी और इसकी सहायक नदी सोन का पता लगाओ। फ्रेंड्स, जैसा कि हम मैप में अभी देखेंगे, गंगा नदी और उसकी सहायक नदी सोन। गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध, वर्तमान में इसको बिहार के नाम से जाना जाता है, पहले इसको मगध नाम से जाना जाता था। इसके शासक बहुत शक्तिशाली थे और उन्होंने एक विशाल राज्य स्थापित किया था। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई थी। जैसे कि हम अभी गंगा नदी की सहायक नदी सोन नदी का पता लगाएंगे। फ्रेंड्स, आपको इसमें गंगा नदी की सहायक सोन नदी दिखाई दे रही होगी, जैसे कि ये सोन नदी है, ये नदी गंगा में जाके यहाँ पर मिल जाती है। ये गंगा नदी जा रही है, ये आ रही है गंगा नदी, यहाँ से यहाँ से इसमें जाके सोन नदी मिल जाती है और गंगा नदी यहाँ चली जाती है बांग्लादेश में, फिर बंगाल की खाड़ी में। दोस्तों, यहाँ के जो पास का क्षेत्र था उसे मगध कहते हैं, वर्तमान में इसको बिहार कहा जाता है। आगे चलते हैं। लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक की यात्रा की। कभी-कभी हिमालय जैसे ऊंचे पर्वतों, पहाड़ियों, रेगिस्तान, नदियों तथा समुद्रों के कारण यात्रा जोखिम भरी होती थी। फिर भी वे यात्रा फिर भी ये यात्रा उनके लिए असंभव नहीं थी। लोगों ने खूब यात्रा की, कभी ऊंचे ऊंचे पर्वत आ जाते थे बीच में, पहाड़ियाँ, रेगिस्तान, नदी, तब भी वो यात्रा करते थे। इतनी जोखिम भरी यात्रा थी, फिर भी ये यात्रा उनके लिए असंभव नहीं थी, कठिन नहीं थी। अतः कभी लोग काम की तलाश में भी, कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। कभी-कभी सेनाएं दूसरे क्षेत्रों पर विजय हासिल करने के लिए जाती थी। इसके अतिरिक्त व्यापारी कभी काफिले में तो कभी जहाज़ों में अपने साथ मूल्यवान वस्तुएँ लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते रहते थे। धार्मिक गुरु लोगों को शिक्षा और सलाह देते हुए एक गांव से दूसरे गांव तथा एक कस्बे से दूसरे कस्बे जाया करते थे। कुछ लोग नए और रोचक स्थानों को खोजने की चाह में उत्सुकतावश भी यात्रा किया करते थे। इन सभी यात्राओं से लोगों को एक दूसरे के विचारों को जानने का अवसर मिला। मतलब कि लोग इधर उधर यात्राएं करते थे, कोई तो नए स्थान खोजने के लिए यात्रा करता था, कोई एक गांव से दूसरे गांव में जाता था, कोई एक दूसरे को शिक्षा देने के लिए, सलाह देने के लिए यात्रा करते थे। कभी-कभी वो जहाज़ों में अब सेना के साथ जाते थे, मूल्यवान वस्तुएं लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान भी जाया करते थे। आजकल लोग यात्राएं क्यों करते हैं? आजकल आज लोग यात्राएं क्यों करते हैं? एक बार फिर से मानचित्र एक को देखें। पहाड़ियों, पर्वतें, समुद्र इस उपमहाद्वीप की प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते हैं। हालांकि लोगों के लिए इन सीमाओं को पार करना आसान नहीं था। जिन्होंने ऐसा चाहा वे ऐसा कर सके, वे पर्वतों की ऊंचाई को छू सके तथा गहरे समुद्रों को पार कर सके। उपमहाद्वीप के बाहर से भी कुछ लोग यहाँ आए और यहीं बस गए। लोगों के इस आवागमन ने हमारी सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध किया। कई सौ वर्षों से लोग पत्थर को तराशने, संगीत रचने और यहाँ तक कि भोजन बनाने के नए तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहे। मतलब लोग आए, लोगों के आवागमन ने हमारी सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध किया और बढ़ाया, उनको विकसित किया। कई सौ वर्षों से लोग पत्थरों को तराशने, संगीत रचने और यहाँ तक कि भोजन बनाने के नए तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को भी अपनाते रहे। इस तरह से लोग आते रहे और जाते रहे और एक दूसरे के अच्छे विचारों को ग्रहण करते रहे, उनकी संगीत रचनाएं, उनकी कलाकारी सबको। अपने देश के लिए, देश के नाम, अपने देश के लिए हम प्राय इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। अपने एटलस में ईरान और यूनान का पता लगाओ। लगभग 2500 वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों, ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को हिंदूस, सिंधु को सिंधु को हिंदोस और इंदोस और इस नदी के पूरब में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा। दोस्तों, जैसा कि इसमें कह रहे हैं कि इंडिया शब्द है वो इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। अपने एटलस में ईरान और यूनान का पता लगाओ। जैसे कि आपको अभी एटलस दिखाया जाएगा, उसमें ईरान और यूनान बताते हैं। दोस्तों, अभी जैसा कि आपने ईरान और यूनान देखे मैप में, ईरान और यूनान हमने अभी मैप में देखे, वर्ल्ड के मैप में। लगभग 2500 वर्ष पूर्व, लगभग 2500 वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को हिंदूस अथवा इंदोस और इस नदी के पूरब में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा। भरत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। इस समूह का उल्लेख संस्कृत की आरंभिक लगभग 3500 वर्ष पुरानी कृति ऋग्वेद में भी मिलता है। बाद में इसका प्रयोग देश के लिए होने लगा। भरत शब्द का प्रयोग मतलब कि उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। उत्तर पश्चिम में जो लोगों का समूह रहता था उसके लिए किया जाता था। उत्तर पश्चिम में लोगों के समूह के लिए भरत नाम का प्रयोग। लेकिन इस समूह का उल्लेख संस्कृत की आरंभिक कृति ऋग्वेद में भी मिलता है। भरत समूह, भरत का मतलब भरत शब्द का समूह का उल्लेख संस्कृत की जो कृति है ऋग्वेद 3500 वर्ष पुरानी उसमें मिलता है। बाद में इसका प्रयोग, भरत का प्रयोग भारत मतलब अपने देश के लिए होने लगा, भारत के लिए। अतीत के बारे में कैसे जानें? अतीत के बारे में कैसे जानें? अतीत की जानकारी हम कई तरह से प्राप्त कर सकते हैं। इनमें से एक तरीका अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूंढना और पढ़ना है। ये पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण पांडुलिपि कही जाती थी, कही जाती हैं। ये पुस्तकें देखो, ये आप देख सकते हैं, ये पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण पांडुलिपि कही जाती हैं। अंग्रेजी में पांडुलिपि के लिए प्रयुक्त होने वाला मैन्यूस्क्रिप्ट शब्द लैटिन शब्द मेनू, जिसका अर्थ हाथ से निकला है, हाथ है से निकला है, जिसका अर्थ हाथ है से निकला है, मेनू जिसका अर्थ हाथ है से निकला है। ये पांडुलिपियाँ प्राय ताड़पत्रों अथवा हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भुर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी मिलती हैं। या तो जो ताड़ के पत्ता होते हैं उन पर, या अथवा हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भुर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी मिलती हैं। ताड़ पत्रों सॉरी ताड़ पत्रों से बनी पांडुलिपि की एक पृष्ठ, ये जो पृष्ठ है उसका एक पृष्ठ दिखाया गया है यहाँ समझने के लिए। यह पांडुलिपि लगभग एक हज़ार वर्ष पहले लिखी गई थी। किताब बनाने के लिए ताड़ के पत्तों को काटकर उनकी अलग-अलग हिस्सों को एक साथ बांध दिया जाता था। भुर्ज पेड़ की छाल से बनी ऐसी ही एक पांडुलिपि को तुम यहाँ देख सकते हैं। दोस्तों आप इस देख सकते हैं भुर्ज पेड़ से बनी हुई पांडुलिपि को किस तरह बनाई गई थी, ताड़ के पत्तों को इकट्ठा करके एक एक करके। इतने वर्षों में इनमें से कई पांडुलिपियों को कीड़ों ने खा लिया तथा कुछ नष्ट कर दी गई। फिर भी ऐसी कई पांडुलिपियां आज भी उपलब्ध हैं। प्राय ये पांडुलिपियां मंदिरों और विहारों में प्राप्त होती हैं। इन पुस्तकों में धार्मिक मान्यताओं व व्यवहारों, राजाओं के जीवन, औषधियों तथा विज्ञान आदि सभी प्रकार के विषयों की चर्चा मिलती है। इनके अतिरिक्त हमारे यहाँ महाकाव्य, कविताएँ तथा नाटक भी हैं। इनमें से कई संस्कृत में लिखे हुए मिलते हैं, जबकि अन्य प्राकृत तमिल में हैं। प्राकृतिक भाषा का प्रयोग आम लोग करते थे। जो प्राकृतिक भाषा थी उसका प्रयोग आम लोग करते थे। हम अभिलेखों का भी अध्ययन कर सकते हैं। ऐसे लेख पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए गए मिलते हैं। कभी-कभी शासक अथवा अन्य लोग अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सकें, पढ़ सकें, उनका पालन कर सकें। जिस तरह से आज के में जो उद्घाटन करते हैं, शुभारंभ करते हैं प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी, तो वो प्लेट पर लिखवाते हैं ना येलो येलो कलर में, उस तरह से पहले इस तरह लिखवाया जाता था। आजकल उसमें कलर भरते हैं। कुछ अन्य प्रकार के अभिलेख भी मिलते हैं जिनमें राजाओं तथा रानियों सहित अन्य स्त्री पुरुषों ने भी अपने कार्यों के विवरण उत्कीर्ण करवाए हैं। उदाहरण के लिए प्राय शासक लड़ाइयों में अर्जित विजयों का लेखा जोखा रखते लेखा रखा करते थे। अभिलेखों पर लिखते थे कि ये अभिलेख में कब विजय हुई, क्यों लिखा गया, सबके बारे में इनमें जानकारी मिलती है।
लगभग 2250 वर्ष पुरा पुराना अभिलेख, यह अभिलेख वर्तमान अफगानिस्तान के कंधार से प्राप्त हुआ है। यह अभिलेख अशोक नामक शासक के आदेश पर उत्कीर्ण करवाया गया था। इस शासक के विषय में तुम अध्याय आठ में पढ़ोगे। जब हम कुछ लिखते हैं तब हम किसी लिपि का प्रयोग करते हैं। जब हम लिखते हैं तो किसी लिपि का प्रयोग करते हैं। लिपियाँ अक्षरों अथवा संकेतों से बनी होती हैं। जैसे हम लिखेंगे तो हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू कोई तो भाषा में लिखेंगे, अक्षरों या फिर शब्दों या संकेतों से बनी होती है। जब हम कुछ बोलते हैं अथवा पढ़ते हैं तब हम एक भाषा का प्रयोग करते हैं। बोलते हैं तो एक भाषा का प्रयोग करते हैं, लिखते हैं तो लिपि का प्रयोग करते हैं। यह अभिलेख इस क्षेत्र में प्रयुक्त होने वाली यूनानी तथा अरामेइक नामक दो भिन्न लिपियों तथा भाषाओं में है। ये जो अभिलेख है ये यूनानी तथा अरामेइक नामक दो भाषाओं, दो लिपियों में है। क्या तुम बता सकती हो कि कठोर सतह पर लेख लिखवाने के क्या लाभ थे? ऐसा करने में क्या-क्या कठिनाइयाँ आती थी? इसका आंसर हमें लिखना है, आपको पता लगाना, सोचना है। लिखना है तो क्या है, सोचना है थोड़ा सा। इसके अतिरिक्त अन्य कई वस्तुएं अतीत में बनी और प्रयोग में लाई जाती थी। ऐसी वस्तुओं का अध्ययन करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता था? पुरातत्वविद कहलाता है। पुरातत्वविद पत्थर तथा पत्थर और ईंटों से बनी इमारतों के अवशेषों, चित्रों तथा मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। पुरातत्वविद पत्थर और ईंटों से बनी इमारतों के अवशेषों, पत्थर और ईंटों से बनी इमारतों के अवशेषों, चित्रों तथा मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। वे औजारों, हथियारों, बर्तनों, आभूषणों तथा सिक्कों की प्राप्ति के लिए छानबीन तथा खुदाई भी कर सक करते हैं। इनमें से कुछ वस्तुएं पत्थर, पक्की मिट्टी तथा कुछ धातुओं की बनी हो सकती हैं। ऐसे तत्व कठोर तथा जल्दी नष्ट न होने वाले होते हैं। <clears throat> जैसा कि इसमें बताया गया है, बायां एक प्राचीन नगर से प्राप्त पात्र, ये जो पात्र है वो प्राचीन नगर से प्राप्त किया गया है। इस तरह के पात्रों का प्रयोग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व होता था। दायां एक पुराना चांदी का सिक्का, एक जो पुराना है चांदी का सिक्का, इस तरह के सिक्कों का प्रयोग लगभग पच्चीस सौ वर्ष से पूर्व होता था। हमारे द्वारा आज प्रयोग में आने वाले सिक्कों से यह सिक्का कैसे भिन्न है, ये हमारे सोचने के लिए प्रश्न है। हम सोचें, पता लगाएं।
पुरातत्वविद जानवरों, चिड़िया तथा मछलियों की हड्डियों भी हड्डियाँ भी ढूंढते हैं। इससे उन्हें ये जानने में भी मदद मिलती है कि अतीत में लोग क्या खाते थे। वनस्पतियों के अवशेष बहुत मुश्किल से बच पाते हैं। यदि अन्न के दाने अथवा लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले हुए रूप में बचे रहते हैं। क्या पुरातत्वविद को बहुधा कपड़ों के अवशेष मिलते होंगे? फ्रेंड्स, अपने चैनल टारगेट विद गणेश को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। आपका जो भी क्वेश्चन हो आप हमें इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और आपको क्वेरीज के लिए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके जाएं आपको वीडियो कैसी लगी। फ्रेंड्स, आगे चलते हैं, अभी अपन अभी बहुत पढ़ना है, डेली अपन पढ़ेंगे ऐसे ही चैप्टर वाइज, आप बने रहें और चैनल का नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लेना। जैसे ही क्लास अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फ्रेंड्स, पांडुलिपियों, अभिलेखों तथा पुरातत्व से ज्ञात जानकारियों के लिए इतिहासकार प्राय स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं। स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं कि ये वहाँ से प्राप्त हुआ, वहाँ से प्राप्त हुआ। इतिहासकार उन्हें कहते हैं कि जो अतीत का अध्ययन करते हैं, स्रोत के प्राप्त होते ही अतीत के बारे में वर्णना बहुत रोचक हो जाता है, क्योंकि इन स्रोतों की सहायता से हम धीरे-धीरे अतीत का पुनर्निर्माण करते जाते हैं। अतः इतिहासकार तथा पुरातत्वविद उन जासूसों की तरह हैं जो इन सभी स्रोतों का प्रयोग सुराग के रूप में कर अतीत को जानने का प्रयास करते हैं। अतीत एक या अनेक, अतीत एक या अनेक। क्या तुमने इस पुस्तक के शीर्षक हमारे अतीत पर ध्यान दिया गया है? बिल्कुल दिया था अपन दोस्तों, आपने बोला था कि ये कक्षा छः की पुस्तक है हमारे अतीत फर्स्ट। यहाँ अतीत शब्द का प्रयोग बहुवचन के रूप में किया गया है। इस ऐसा इस तथ्य की ओर ध्यान दिलाने के लिए किया गया है कि अलग-अलग समूहों के लोगों के लिए इस अतीत के अलग-अलग मायने थे। उदाहरण के लिए पशुपालकों अथवा कृषकों का जीवन राजाओं तथा रानियों के जीवन से तथा व्यापारियों का जीवन शिल्पकारों के जीवन से बहुत भिन्न था। जैसा कि हम आज भी देखते हैं, उस समय भी देश के अलग-अलग हिस्सों में लोग अलग-अलग व्यवहारों और रीति रिवाजों का पालन करते थे। उदाहरण के लिए आज अंडमान द्वीप के अधिकांश लोग अपना भोजन मखली मछलियाँ पकड़ कर ही करते हैं, शिकार करके तथा फल फूल के संग्रह द्वारा प्राप्त करते हैं। इसके विपरीत शहरों में रहने वाले लोग खाद्य आपूर्ति के लिए अन्य व्यक्तियों पर निर्भर रहते निर्भर करते हैं। इस तरह के भेद में अतीत भी विद्वान थे, अतीत में भी विद्वान थे ऐसे भेद।
जैसे कि अंडमान निकोबार है, भारत का ही है वो, वह आज भी मछलियों को पकड़कर शिकार करके फल फूल संग्रह करके भोजन प्राप्त करते हैं दोस्तों। इसके अतिरिक्त एक अन्य तरह का भेद है। उस समय शासक अपनी विजयों का लेखा जोखा रखते थे। यही कारण है कि हम उन शासकों तथा उन द्वारा लड़ी जाने वाली लड़ाइयों के बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं, जबकि शिकारी, मछुआरे, संग्राहक, कृषक तथा पशुपालक जैसे आम आदमी पर अपने कार्यों को लेखा जोखा नहीं रखते थे। पुरातत्व की सहायता से हम उनके जीवन को जानने में मदद मिलती है। हालांकि अभी भी इसके बारे में बहुत कुछ जानना शेष है। फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल भाषा में NCERT समझ में आती है, तभी तो यूपीएससी टॉपर्स जो NCERT पढ़कर ही तो टॉपर रैंक लाते हैं। आप भी ला सकते हैं, सभी ला सकते हैं फ्रेंड्स, ज़रूर पढ़ें, अपने चैनल पर बने रहें। तिथियों का मतलब क्या है? तिथियों का मतलब और आपकी एक प्ले इसकी एक प्लेलिस्ट बना दी जाएगी, जिस कक्षा छः हिस्ट्री की प्लेलिस्ट, इस तरह से अलग अलग प्लेलिस्ट बना दी जाएंगी। तिथियों का मतलब, अगर कोई तुमसे तिथि के विषय में पूछे तो तुम शायद उस दिन की तारीख, माह, वर्ष कि 2000 या इस तरह का कोई और वर्ष बताओगे। वर्ष की यह गणना ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती है। अतः 2000 वर्ष कहने का तात्पर्य है ईसा मसीह के जन्म के 2000 वर्ष के बाद से है। जैसे आज ईसा मसीह का जन्म हुआ, इसके 2000 बाद से है। ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की सभी तिथियों में ईसा पूर्व लिखा जाता है। ईसा पूर्व मतलब ईसा मसीह के जन्म से पूर्व, ईसा से पहले के रूप में की जाती है। जैसे अपन बोलते हैं ना, इक्कीसवीं सदी से पूर्व, सत्रह सौ पचास से पूर्व, इस तरह से ईसा पूर्व, जैसे सात सौ ईसा पूर्व, इस तरह से अपन बोलते हैं। और बाद में ईस्वी बोलते हैं, उन्नीस सौ पचास ईस्वी, बारह से ईस्वी के रूप में की जाती है। इस पुस्तक में हम 2000 को अपना आरंभिक बिंदु मानते हुए वर्तमान से पूर्व की तिथियों का उल्लेख करेंगे। 2000 को हम अपना आरंभिक बिंदु मानेंगे अभी प्रेजेंट। इतिहास और तिथियां, अंग्रेजी में बीसी, हिंदी में इसे ईसा पूर्व कहा जाता है और इसका तात्पर्य है बिफोर क्राइस्ट। बीसी का मतलब है before Christ, B C before Christ, ईसा पूर्व होता है। कभी-कभी तुम तिथियों से पहले एडी, हिंदी में ई, ईस्वी लिख पाते हो। यह एनो डोमिनी नामक दो लैटिन शब्दों से बना है तथा इसका तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से है।
कभी-कभी एडी की जगह सीई तथा बीसी की जगह बीसीई का प्रयोग होता है। सीई अक्षरों का प्रयोग कॉमन एरा, सीई अक्षरों का जो प्रयोग है वो कॉमन एरा तथा बीसीई का प्रयोग बिफोर कॉमन एरा के लिए होता है। हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में अब इस कैलेंडर का प्रयोग सामान्य हो गया है। भारत में तिथियों के रूप में, तिथियों के इस रूप का प्रयोग लगभग 200 वर्ष पूर्व आरंभ हुआ था। कभी-कभी अंग्रेजी के वीपी अक्षरों का प्रयोग होता है जिसका तात्पर्य बिफोर प्रेजेंट, वर्तमान से पहले है। पृष्ठ तीन पर दो तिथियां हैं, उनका पता लगाओ, उनके लिए तुम किस अक्षर समूह का प्रयोग करेंगे। फ्रेंड्स ये पृष्ठ तीन था, इसमें जैसे कि यहाँ लिखा है सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व, पच्चीस सौ वर्ष पूर्व, पूर्व लिखा है मतलब बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व। जैसा कि हमने पहले पढ़ा, अभिलेख कठोर सतहों पर उत्कीर्ण करवाए जाते हैं। इनमें से कई अभिलेख कई सौ वर्ष पूर्व लिखे गए थे। सभी अभिलेखों में लिपियों और भाषाओं का प्रयोग हुआ है। समय के साथ साथ अभिलेखों में प्रयुक्त भाषाओं तथा लिपियों में बहुत बदलाव आ चुका है। विद्वान यह कैसे जान पाते हैं कि क्या लिखा था, इसका पता अज्ञात लिपि का अर्थ निकालने की एक प्रक्रिया द्वारा लगाया जा सकता है। इस प्रकार से अज्ञात लिपि को जानने की एक प्रसिद्ध कहानी उत्तरी अफ्रीकी देश मिस्र मिस्र से मिलती है। लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व यहाँ राजा रानी रहते थे। मिस्र के उत्तरी मिस्र के उत्तरी तट पर रोसेटा नामक एक कस्बा है। यहाँ से एक ऐसा उत्कीर्ण उत्कीर्णित पत्थर मिला है जिस पर एक ही लेख तीन भिन्न भिन्न भाषाओं तथा लिपियों, यूनानी तथा मिस्री लिपि के दो प्रकारों में है। कुछ विद्वान यूनानी भाषा पढ़ सकते थे। उन्होंने बताया कि यहाँ राजाओं तथा रानियों के नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गए हैं। इसे कारतूस कहा जाता है। इसके बाद विद्वानों ने यूनानी तथा मिस्री संकेतों को अगल बगल रखते हुए मिस्री अक्षरों की समानार्थक ध्वनियों की पहचान की। जैसा कि तुम देख सकते हो, यहाँ एल अक्षर के लिए शेर, ए अक्षर के लिए चिड़िया के चित्र बने हैं। एक बार जब उन्होंने यह जान लिया कि विभिन्न अक्षर किन के लिए प्रयुक्त हुए हैं तो वे आसानी से अन्य अभिलेखों को भी पढ़ सके।
जैसे कि देख सकते हैं, शेर के लिए एल अक्षर, शेर के लिए एल अक्षर, चिड़िया के लिए ए अक्षर, इस तरह से लिपियों का प्रयोग किया जाता था। कौन सा? कल्पना करो, ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, ये हमारी सोच को विकसित करते हैं और यूपीएससी की मेंस में या पीसीएस मेंस में लिखने में बहुत सहायता करते हैं, इंटरव्यू में भी बहुत काम आते हैं। तुम्हें एक पुरातात्विक, तुम्हें एक पुरातात्विक का साक्षात्कार लेना है। तुम उन पांच प्रश्नों की एक सूची तैयार करो जिन्हें तुम पुरातात्विक से पूछना चाहोगे। दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर आप ज़रूर लिखें और लिखकर आप अपने Telegram चैनल पर भी भेज सकते हैं। वहाँ इसकी जो पीडीएफ रहेगी उसके वहाँ कमेंट में आप भेज सकते हैं। और फ्रेंड्स, अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। फ्रेंड्स, सुमेलित करो, ये सुमेलित करने हैं, जैसा कि हमने ऊपर पढ़ा है, नर्मदा घाटी कहाँ है, मगध कहाँ है, गारो पहाड़ियाँ, सिंधु तथा इसकी सहायक नदियाँ, गंगा घाटी। जैसा कि दोस्तों अपन ने अभी पढ़ा था नर्मदा घाटी, नर्मदा घाटी में क्या हुआ, यहाँ आकेर तथा संग्रहण करते थे। मगध, मगध में क्या हुआ, सबसे पहला बड़ा राज्य था। गारो की पहाड़ियाँ, यहाँ सबसे पहले कृषि की गई। सिंधु और इसकी सहायक नदियाँ, सिंधु और इसकी सहायक नदियों, सिंधु सहायक नदियों के किनारे आरंभिक, सॉरी सॉरी सिंधु सहायक नदियों के किनारे प्रथम नगर और प्रथम नगर गंगा घाटी के किनारे लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व के नगर। नर्मदा घाटी में आकेट संग्रहण होता था। मगध पहला बड़ा राज्य था। गारो की पहाड़ियाँ में आरंभिक कृषि की गई थी। इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। कुछ महत्वपूर्ण तिथियाँ हैं। कृषि का आरंभ आठ हज़ार वर्ष पूर्व इस वर्ष पूर्व हुआ था। सिंधु सभ्यता के प्रथम नगर सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व। गंगा घाटी के नगर मगध का बड़ा राज्य, मगध का बड़ा राज्य पच्चीस वर्ष पूर्व, वर्तमान लगभग दो हज़ार वर्ष पूर्व। पांडुलिपि तथा अभिलेखों में एक प्रमुख अंतर बताओ। यही तो क्वेश्चन है जो मेंस में आते हैं। इस तरह से फ्रेंड्स अब आप कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ के लिए अपने Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, टारगेट विद गणेश को। फ्रेंड्स, ये प्रश्न है, ये प्रश्न हमारी सोच को विकसित करते हैं, हमें बहुत कुछ सिखाते हैं ये प्रश्न। Thank you friends, धन्यवाद। Thank you friends, धन्यवाद। अपने Telegram channel target with Ganesh को ज्वाइन कर लें और अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you. इसके पीडीएफ आपको अपने Telegram चैनल पर उपलब्ध करा दी जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें फ्रेंड्स। अगली वीडियो के लिए वेट करें कल का। Okay, thank you friends. नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम गणेश है और मैं आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल टारगेट विद गणेश पर। फ्रेंड्स, अभी हम कक्षा छः की हिस्ट्री की बुक को पढ़ रहे हैं। आज हम Chapt 2 को पढ़ेंगे। कल हमने Chapt 1st पढ़ा था, उसकी वीडियो को भी आप देखें यदि आपने नहीं देखी तो चैनल पर जा कर के, और आपको इसकी प्लेलिस्ट भी बना दी है। प्लेलिस्ट में आपकी डेली वीडियो ऐड होती रहेंगी। हर क्लास की, हर सब्जेक्ट की अलग-अलग प्लेलिस्ट आपको मिल जाएंगी, जिससे आपको वीडियो ढूंढने में सुविधा रहेगी। चलिए फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं आज के अध्याय 2 को। अध्याय 2 है aakhet khadya sangrah से bhojan utpadan Tak, कि पहले किस तरह से भोजन का उत्पादन किया जाता था। जिस तरह से आज हम मेहनत करके, नौकरी करके, मजदूरी करके, कुछ भी करके हम कमा लेते हैं और पेट भर लेते हैं, तो पहले किस तरह से भोजन का उत्पादन होता था और मानव किस तरह से पेट भरता था अपना, इसके बारे में आज के पाठ में बताया गया है। चलिए शुरुआत करते हैं। तुषार नाम का ये लड़का है, इसकी रेल यात्रा, ये रेल में यात्रा कर रहा था, इसके मन में विचार आए तो उनके बारे में लिखा है। तुषार अपने रिश्तेदार की शादी में दिल्ली से चेन्नई जा रहा था। रेल में उसे खिड़की वाली सीट मिल गई, विंडो साइड की सीट, सीट मिल गई उसको, जहां से वह बाहर का नज़ारा देखने में मगन हो गया। तेज दौड़ती गाड़ी से उसने देखा कि जो ट्रेन तेज चल रही थी ट्रेन, उसने देखा कि पेड़ पौधे, घर, खेत खलियान बड़ी तेज़ी से पीछे की ओर छूटते जा रहे थे। तभी उसके चाचा ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, पता है लोगों ने मात्र डेढ़ सौ साल पहले रेल से यात्रा करनी शुरू की थी। बस तो इसके कुछ दशक बाद आई, मतलब कुछ दशक बाद, बीस साल बाद, तीस साल बाद आई थी मतलब बस। तुषार सोचने लगा कि जब लोगों के पास आने जाने के लिए तेज़ रफ्तार वाली सवारियां नहीं थी तो क्या वे यात्रा ही नहीं करते थे? क्या वे अपनी सारी ज़िंदगी एक जगह पर ही बिता दिया करते थे? नहीं, ऐसी बात नहीं थी। इसमें तुषार पूछ रहा है कि अभी तो हवाई जहाज़, ट्रेन, कार से इधर उधर कहीं भी चले जाते हैं दूर दूर तक, क्या पहले नहीं करते थे लोग? नहीं, ऐसी बात नहीं है, पहले भी लोग करते थे, लेकिन पहले इतनी सुविधाएं नहीं थी। चलिए शुरुआत करते हैं फ्रेंड्स।
आरंभिक मानव आखिर वे इधर उधर क्यों घूमते थे? आखिर वे इधर उधर क्यों घूमते थे? अब इसमें बताया गया कि पहले मानव किस तरह से पेट भरता था अपना, उसके बारे में बताया गया है यहाँ पर। चलिए शुरू करते हैं। हम उन लोगों के बारे में जानते हैं जो इस महाद्वीप में 20 लाख साल पहले रहा करते थे। हम उन लोगों के बारे में जानते हैं जो इस महाद्वीप में 20 लाख साल पहले रहा करते थे। आज हम उन्हें आखेटक खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं। आखेटक मतलब शिकारी, खाद्य संग्राहक शिकार करके खाने वाला। भोजन का इंतजाम करने की विधि के आधार पर उन्हें इस नाम से पुकारा जाता है। आमतौर पर खाने के लिए वे जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछलियाँ और चिड़ियाँ पकड़ते थे, फल फूल दाने पौधे पत्तियाँ अंडे इकट्ठा किया करते थे। आखेटक खाद्य संग्राहक समुदाय के लोग एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे। ऐसा करने के कई कारण थे। जो एक जगह से वो दूसरी जगह जाते थे, इसके कई कारण थे। इसका पहला कारण है, पहला कारण है इसका पहला कारण यह है कि अगर वे एक ही जगह पर ज़्यादा दिनों तक रहते तो आसपास के पौधों, फलों, जानवरों को खाकर समाप्त कर देते। मतलब कि वो एक ही जगह रहेंगे तो वहाँ के सभी जानवर, फल, पेड़ पौधे समाप्त हो जाएंगे, तो फिर उनके पेट भरने के लिए कुछ नहीं रहेगा वहाँ। इसलिए इसलिए भोजन की तलाश में उन्हें दूसरी जगह पर जाना पड़ता था, ज़रूर जाना पड़ता था बिल्कुल। अब दूसरा कारण है इसमें, दूसरा कारण ये कि जानवर अपने शिकार के लिए या फिर हिरण और मवेशी अपना चारा ढूंढने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे। मतलब मवेशी जाते ना, वो उनके पेट भरने के लिए एक एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे। इन जानवरों का शिकार करने वाले लोग भी इनके पीछे पीछे जाया करते थे। तीसरा कारण क्या है? तीसरा कारण तीसरा कारण तीसरा कारण है कि यह है कि पेड़ और पौधों में फल फूल अलग अलग मौसम में आते हैं, इसलिए लोग उनकी तलाश में उपयुक्त मौसम के अनुसार अन्य इलाकों में घूमते होंगे। जिस तरह से कि इस मौसम में यहाँ ये फल आता है, इस मौसम में वो फल आता है। जैसे गर्मियों में आम पकते हैं, सर्दियों में बरसात में अमरूद, इस तरह से अलग अलग मौसम में अलग अलग फल आते हैं। तो तीसरा कारण उनका ये भी रहा कि फल फूल अलग अलग मौसम में आते हैं, इसलिए वो लोग उनकी तलाश में उपयुक्त मौसम के अनुसार अन्य इलाकों में घूमते होंगे। और चौथा कारण क्या था? चौथा कारण चौथा कारण यह है कि पानी के बिना किसी भी प्राणी या पेड़ पौधे का जीवित रहना संभव नहीं होता और पानी झीलों, झरनों तथा नदियों में ही मिलता है। यद्यपि कई नदियों और झीलों का पानी कभी नहीं सूखता, कुछ झीलों और नदियों में पानी बारिश के बाद ही मिल पाता है। इसलिए ऐसी झीलों और नदियों के किनारे बसे लोगों को सूखे मौसम में पानी की तलाश में भी इधर उधर जाना पड़ता होगा। जिस तरह से नदियाँ रहती हैं, नदियाँ जो कोई नदियाँ तो बारहमासी बहती रहती हैं, कोई मतलब बरसात के दिनों में ही बहती हैं, कोई झील हमेशा भरी रहती है, कोई बरसात के दिनों में भरती है फिर सूख जाती है। इस तरह से वो इसके हिसाब से भी नदियों के किनारे पानी, झीलों, झरनों इनके किनारे रहना भी पसंद करते थे। लेकिन यदि जिनमें पानी ख़त्म हो जाता था तो वो दूसरी जगह उन्हें जाना पड़ता था। आरंभिक मानव के बारे में जानकारी कैसे मिलती है? आरंभिक मानव के बारे में जानकारी कैसे मिलती है? पुरातत्वविदों जो खोज करते हैं, जो पुरातत्वविद हैं, पुरातत्वविदों को कुछ ऐसी वस्तुएँ मिली हैं जिनका निर्माण और उपयोग आखिर खाद्य संग्रह किया करते थे, शिकारी किया करते थे, उनका जो भोजन का भोजन से मतलब पेट भरते थे, उन उनके जो औजार थे उनका उपयोग करके। ये हमारे कुछ पुरातत्वविदों को ऐसी वस्तुएँ मिली हैं। ये संभव है कि लोगों ने अपने कामों के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए हों। इनमें से पत्थरों के औजार आज भी बचे हैं। इनमें से पत्थरों के औजार तो आज भी बचे हैं। इनमें से कुछ औजारों का उपयोग फल फूल काटने, हड्डियाँ, मांस काटने तथा पेड़ों की छाल और जानवरों की खाल उतारने के लिए किया जाता था। कुछ के साथ हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठे लगाकर भाले और बाण जैसे हथियार बनाए जाते थे। कुछ औजारों से लकड़ियाँ काटी जाती थी। लकड़ियों का उपयोग ईंधन के साथ साथ झोपड़ियाँ और औजार बनाने के लिए भी किया जाता था। पत्थर के औजारों का उपयोग बाएँ इंसान के खाने योग्य जड़ों को खोदने के लिए किया जाता था। ये जो है ये औजार इससे जड़ों को खोदने के लिए, कुछ खाने के लिए इंसान इसका उपयोग करता था। और ये दायां वाला है, राइट वाला, जानवरों की खाल से बने वस्त्रों को सिलने के लिए इसका उपयोग किया जाता था। इससे वस्त्रों को सिलते थे जो कि जानवरों की खाल से बनाए जाते थे। मानचित्र टू को देखो। लाल त्रिकोण वाले स्थान वे पुरास्थल हैं जहां पर आखिरतक खाद्य संग्राहकों के होने के प्रमाण मिले हैं। इनके अलावा भी और कई स्थानों पर आखिरतक खाद्य संग्राहक रहते थे। मानचित्र में सिर्फ कुछ गिने चुने स्थान ही चिन्हित किए गए हैं। कई पुरास्थल नदियों और झीलों के किनारे पाए गए हैं। फ्रेंड्स, अपने Telegram channel target with Ganesh को ज़रूर आप ज्वाइन कर लें। वहाँ पर आपको समय समय पर पीडीएफ मिलती रहती हैं।
आप ज्वाइन कर लें और अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने अपने दोस्तों के साथ। चलिए मानचित्र दो को देखते हैं, जहां पर लाल त्रिकोण, लाल त्रिकोण वाले स्थान हैं वो पुरास्थल हैं, जहां पर आखेटा खाद्य संग्राहकों के होने के प्रमाण मिले हैं और कई पुरास्थल तो नदियों और झीलों के किनारे पाए गए हैं। जैसे कि लाल त्रिकोण वाला एक कुरनूल गुफाएं, होसंगी, भीमबेटका, ये जो तीन स्थान हैं ये पुरास्थल हैं, पुरापाषाणिक पुरास्थल। चलिए फ्रेंड्स आगे चलते हैं। भीमबेटका आधुनिक मध्य प्रदेश, इस पुरास्थल पर गुफाएं व कंदराएं मिली हैं। इस पुरास्थल पर गुफाएं व कंदराएं मिली हैं। लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि यहाँ उन्हें बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलती थी। ये गुफाएं नर्मदा घाटी के पास हैं। क्या तुम बता सकते हो कि रहने के लिए लोगों ने यह जगह क्यों चुनी होगी? बताओ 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 क्यों चुनी होगी? क्योंकि इसमें लिखा है क्लियर, ये जगह क्यों चुनी होगी? क्योंकि इसमें लोगों को सुरक्षा, बारिश, धूप, हवाओं से और जानवरों से भी राहत मिलती थी। क्योंकि आगे कुछ लगा देते होंगे तो जानवरों से भी उनको राहत मिलती थी। मान ले वो खुले में सो जाते हैं तो कोई जानवर आया तो खा जाता होगा गप, फिर कोई आया तो गप। यदि वो ऐसे सुबह जागेंगे तो उनको डेली अपने साथी कम नज़र आएंगे, तो इसलिए भी वो गुफाओं में रहते थे। जानवर तो अपना पेट भरते थे, उस समय इंसान इतना जानता नहीं था। क्योंकि पत्थर के उपकरण बहुत महत्वपूर्ण थे, इसलिए लोग ऐसी जगह ढूंढते रहते थे जहां अच्छे पत्थर मिल सकें। <clears throat> शैल चित्रकला, इनमें हमें क्या पता चलता है? ये जो शैल चित्रकला है इनसे हमें क्या पता चलता है? एक शैल चित्र, इस चित्र के बारे में बताओ। जिन गुफाओं में लोग रहते थे इनमें से कुछ की दीवारों पर चित्र मिले हैं। इनमें कुछ सुंदर उदाहरण मध्य प्रदेश, दक्षिण उत्तर प्रदेश की गुफाओं में से मिले हैं। इन, इनमें जंगली जानवरों को बड़ी कुशलता से सजीव चित्रण किया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो गुफाएं हैं, कंदराएं हैं, पहले लोग अच्छे अच्छे पत्थरों वाली जगहों पर रहते थे। इन, इनसे उनकी रक्षा होती थी, धूप, बरसात, हवा। यह पुरास्थल क्या है? पुरास्थल किसे कहते हैं? पुरास्थल उस स्थान को कहते हैं जहां औजार, बर्तन और इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं। ऐसी वस्तुओं का निर्माण लोगों ने अपने काम के लिए किया था और बाद में वे उन्हें वहीं छोड़ गए। ये ज़मीन के ऊपर, अंदर, कभी-कभी समुद्रों और नदी के तल में भी पाए जाते हैं। इन पुरास्थलों के बारे में आपको अगले अध्यायों में बताया जाएगा। फ्रेंड्स, अगले जो भी अध्याय आते जाएंगे उनमें बताया जाएगा। आप कंटिन्यू बने रहें अपने चैनल पर। और फ्रेंड्स देखिए, NCERT पढ़ना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत मस्ट है।
क्योंकि इससे हमारी सोचने की शक्ति, समझ विकसित होती है। इसमें चीज़ों को बहुत ही बारीकी से, सुंदर तरीके से समझा गया है। ये NCERT हर कंपटीशन एग्जाम में टीचर, फर्स्ट ग्रेड लेक्चरर और सिविल सर्विसेज में तो इम्पोर्टेंट है ही, और जो स्कूल में पढ़ते हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है, जो नेक्स्ट क्लास में पढ़ते हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, ये सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। चलिए फ्रेंड्स, अपन, अपन तो उनसे, अपन ने तो NCERT की शुरुआत ही कर दी है, तो अपन इसको कक्षा छः से बारहवीं तक कंप्लीट करेंगे। आप अपने चैनल पर बने रहें बस और नोटिफिकेशन ऑन कर लें। चलिए शुरू करते हैं। आग की खोज कैसे हुई? <clears throat> मानचित्र दो में कुरनूल गुफा ढूंढो। ऊपर जो मानचित्र दो है उसमें कुरनूल गुफाएं ढूंढो। जैसे कि आपको इसमें कुरनूल गुफाएं दिखाई दे रही होंगी, जैसे कि हमने ये देखी अभी कुरनूल गुफाएं जो रेड ट्रायंगल में है। आगे चलते हैं, यहाँ राख के अवशेष मिले हैं। कुरनूल गुफाएं थी, वहाँ पर राख के अवशेष मिले हैं। इसका मतलब यह है कि आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे। अब क्वेश्चन आ जाएगा कि राख के अवशेष कहाँ मिले हैं? कुरनूल गुफाओं में। कुरनूल गुफाओं में राख के अवशेष कहाँ मिले हैं? आग का इस्तेमाल कई कार्यों के लिए किया गया होगा, जैसे प्रकाश के लिए, मांस भूनने के लिए, खतरनाक जानवरों को दूर आदि भगाने के लिए। इसे मानव ने आग की खोज करी। आग की खोज करने से लिए मानव को बहुत राहत मिली, उनको रात में उजाला हो गया, जानवर भी उनके नज़दीक नहीं आते थे। जैसे वो कहीं उजा कहीं सुनसान जगह पर सो रहे तो आग जला देते थे और उससे उनको मांस पकाने में तो उनका टेस्ट और बढ़ गया। तो इस तरह आग का आविष्कार उनके लिए एक वरदान साबित हुआ मानव के लिए, क्योंकि पहले कच्चे मांस को ही खाते थे और उसको पका के खाने लगे, खतरनाक जानवर दूर रहने लगे आग से, तो उनकी सुरक्षा और बढ़ गई। इस तरह से आग का आविष्कार एक वरदान था। आज हम आग का उपयोग किस लिए करते हैं? आज हम आग का उपयोग किस लिए करते हैं, इसके बारे में लिखना है फ्रेंड्स। आप लिख सकते हैं, लिखना चाहें तो। इससे हमारी सोच विकसित होती है। सिविल सर्विसेज मेंस एग्जाम के लिए नाम और तिथियाँ, नाम और तिथियाँ। हम जिस काल के बारे में पढ़ रहे हैं, पुरातत्वविदों ने उनके बड़े-बड़े नाम रखे हैं। आरंभिक काल को वे पुरापाषाण काल कहते हैं। जो आरंभिक काल है ना, उसको पुराषाण, पुरापाषाण काल कहते हैं। यह शब्द दो शब्दों पुरा यानी प्राचीन और पाषाण यानी पत्थर से बना है। यह नाम पुरा स्थलों से प्राप्त, यह नाम पुरा स्थलों से प्राप्त पत्थर के औजारों के महत्व को बताता है। पुरापाषाण काल 20 लाख साल पहले से 12,000 साल पहले के दौरान माना जाता है। इस काल को तीन भागों में विभाजित किया गया है, आरंभिक काल, मध्यकाल और उत्तर पुरापाषाण काल। मानव इतिहास की लगभग निन्यानवे परसेंट कहानी इसी काल के दौरान घटित हुई।
जो एक काल थे, आरंभिक काल, मध्यकाल एवं उत्तर पुरापाषाण काल। जो ये युग थे, ये काल थे, जो मानव इतिहास की जो निन्यानवे प्रतिशत कहानी है वो इन्हीं कालों के के दौरान घटित हुई। जिस काल में हमें पर्यावरण बदलाव मिलते हैं उसे मेसोलिथ उसे मेसोलिथ यानी मध्य पाषाण युग कहते हैं। इसका लग, समय लगभग बारह हजार साल पहले से लेकर दस हजार साल पहले तक माना गया है। इस काल के पाषाण औजार आमतौर पर बहुत छोटे होते थे। इन्हें माइक्रोलिथ इन्हें माइक्रोलिथ यानी लघु पाषाण कहा जाता था। प्राय इन औजारों में हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठे लगे हंसिया और आरी जैसे औजार मिलते थे। इनके फोटो दिखाए जाएंगे आपको आगे। साथ साथ पुरापाषाण युग वाले औजार भी इस दौरान बनाए जाते रहे। अगले युग की शुरुआत लगभग दस हजार साल पहले से होती है। इसे नवपाषाण युग कहा जाता है। नवपाषाण का क्या मतलब होता होगा? हमने कुछ स्थानों के नाम दिए हैं। अगले अध्याय में तुम्हें ऐसे अनेकों नाम मिलेंगे। अक्सर हम पुराने स्थानों के लिए उन नामों का प्रयोग करते हैं जो आज भी प्रचलित हैं, क्योंकि हमें ज्ञात नहीं है कि उस काल में उनके क्या नाम रहे होंगे। बदलती जलवायु। लगभग बारह हजार साल पहले दुनिया की जलवायु में बड़े बड़े बदलाव आए और गर्मी बढ़ने लगी। इसके परिणामस्वरूप कई क्षेत्रों में घास वाले मैदान बनने लगे। इससे हिरण, बारहसिंगा, भेड़, बकरी, गाय जैसे उन जानवरों की संख्या बढ़ी जो घास खाकर जिंदा रह सकते हैं। जो लोग इन जानवरों का शिकार करते थे वे भी इनके पीछे आए और इनके खाने पीने की आदतों और प्रजनन के समय की जानकारी हासिल करने लगे। हो सकता है कि तब लोग इन जानवरों को पकड़कर अपनी ज़रूरतों के अनुसार पालने की बात सोचने लगे हों। साथ ही इस काल में मछली भी भोजन का महत्वपूर्ण स्रोत बन गई। खेती और पशुपालन की शुरुआत किस तरह से हुई? खेती और पशुपालन की शुरुआत खेती और पशुपालन की शुरुआत। इसी दौरान उपमहाद्वीप के भिन्न भिन्न इलाकों में गेहूं, जौ, धान जैसे अनाज प्राकृतिक रूप से उगने लगे थे। शायद महिलाओं, पुरुषों और बच्चों ने इन अनाजों को भोजन के लिए बटोरना शुरू कर दिया होगा। साथ ही वे यह भी सीखने लगे होंगे कि अनाज कहाँ उगते थे और कब पककर तैयार होते थे। ऐसा करते करते लोगों ने इन अनाजों को खुद पैदा करना सीख लिया होगा। इस प्रकार धीरे धीरे वे कृषक बन गए होंगे। इस तरह से मतलब इसमें बताया गया है कि किस तरह से मानव ने अनाज पैदा किया, किस तरह से वो धीरे धीरे उसको उगाते थे, खुद खेती करते थे और वो कृषक बन गए धीरे धीरे। इसी तरह लोगों ने अपने घरों के आसपास चारा रखकर जानवरों को आकर्षित कर उन्हें पालतू बनाया होगा। सबसे पहले जिस जंगली जानवर को पालतू बनाया वह कुत्ते का जंगली पूर्वज था।
धीरे धीरे लोग भेड़, बकरी, गाय, सुअर जैसे जानवरों को अपने घरों के नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे। ऐसे जानवर झुंड में रहते थे। कुत्ते को ही क्यों बनाया? क्योंकि कुत्ता सबसे वफादार जानवर है, जैसे कि आप जानते हैं कुत्ता कभी धोखा नहीं देता है। तो वो जैसे रात में सो जाते थे तो बड़े जो जानवर आते थे उनसे वो रक्षा करता था। वो बोल जाता था तो सभी जाग जाते थे, तो जानवर भाग जाता होगा। शायद इसीलिए कुत्ते को उन्होंने पालतू जानवर बनाया हो। सबसे पहले धीरे धीरे लोग भेड़, बकरी, गाय, सुअर जैसे जानवरों को अपने घरों के नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे। ऐसे जानवर झुंड में रहते थे और ज़्यादातर घास खाते थे। अक्सर लोग अन्य जंगली जानवरों के आक्रमण से इनकी सुरक्षा करते थे। इस तरह धीरे धीरे वे पशुपालक बन गए होंगे। क्या तुम बता सकते हो कि सबसे पहले कुत्तों को ही पालतू क्यों बनाया गया? शायद इसीलिए बनाया गया होगा कि कुत्ता सबसे वफादार जानवर है और उन मानव की रक्षा करता है। रात में कोई बड़े जानवर से भी वो रक्षा करता है, इसलिए शायद। बसने की प्रक्रिया। लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को बसने की प्रक्रिया का नाम दिया गया है। अपनाए गए ये पौधे तथा जानवर अक्सर जंगली पौधों तथा जानवरों से भिन्न होते हैं। इसकी वजह यह है कि बसने की प्रक्रिया की दिशा में अपनाए गए पौधों या जानवरों का लोग चयन करते हैं। उदाहरण उदाहरण के तौर पर उदाहरण के तौर पर लोग इन्हीं पौधों या जानवरों का चयन करते हैं जिनके बीमार होने की संभावना कम हो। यही नहीं यही नहीं यही नहीं लोग इन्हें उन्हीं पौधों को चुनते हैं, लोग उन्हीं पौधों को चुनते हैं जिनसे बड़े दाने वाले अनाज पैदा होते हों, साथ ही जिनकी मजबूत डंठलें अनाज के पके दानों के भार को संभाल सकें। ऐसे पौधों के बीजों को संभाल कर रखा जाता है ताकि फिर से उगाने के लिए उनके गुण सुरक्षित रह सकें। उन्हीं जानवरों को आगे प्रजनन के लिए चुना जाता है जो आमतौर पर अहिंसक होते हैं। उन्हीं जानवरों को आगे प्रजनन के लिए चुना जाता है जो अहिंसात्मक रूप से उन्हीं जानवरों को आगे प्रजनन के लिए चुना जाता है। प्रजनन, बच्चा पैदा करना, जन्म देना, जो आमतौर पर अहिंसक होते हैं, जो डरते नहीं हैं। इसलिए हम देखते हैं कि पाले गए जानवर तथा कृषि के लिए अपनाए गए पौधे जंगली जानवरों तथा पौधों से धीरे धीरे भिन्न होते गए। मिसाल के तौर पर जंगली जानवरों की तुलना में पालतू जानवरों के दांत और सींग छोटे होते हैं। जंगली जानवरों की तुलना में पालतू जानवरों के दांत और सींग छोटे होते हैं। फ्रेंड्स, इन दांतों को देखो, इन दांतों को देखो, ये जो दांत हैं ये दिखाए गए हैं जंगली जानवर और पालतू जानवर। ये शायद पालतू जानवर के होंगे, ये जंगली जानवर के हो सकते हैं। इन दांतों को देखो, इनमें से कौन सा जंगली सुअर का है और कौन सा पालतू सुअर का है? जैसे कि फ्रेंड बताया गया है कि पालतू जानवरों के दांत और सींग छोटे होते हैं, जंगलियों के बड़े होते हैं। तो क्लियर है, छोटा वाला पालतू है, बड़ा वाला जंगली है। पचने की प्रक्रिया पूरी दुनिया में धीरे धीरे चलती रही। यह करीब बारह हजार साल पहले शुरू हुई। वास्तव में आज हम जो भोजन करते हैं वे इसी बसने की प्रक्रिया की वजह से है। कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्रचलित प्राचीन फसलों में गेहूं जो आते हैं। उसी तरह सबसे पहले पालतू बनाए गए जानवरों में कुत्ते के बाद भेड़ बकरी आते हैं। फ्रेंड्स, एक नवीन जीवन शैली। तुम किसी पौधे के बीज को बोकर देखो बोकर देखो, तुम पाओगी कि इसे विकसित होने में कुछ वक्त लगता है। इसमें कुछ दिन, महीने या फिर साल लग सकता है। इसीलिए जब लोग पौधे उगाने लगे तो उनकी देखभाल के लिए उन्हें एक जगह पर लंबे समय तक रहना पड़ रहा था। बीज बोने से लेकर फसलों के पकने तक, पौधों की सिंचाई करने, खरपतवार हटाने, जानवरों और चिड़ियों से उनकी सुरक्षा करने जैसे बहुत से काम शामिल थे। कटाई के बाद अनाज का उपयोग बहुत संभाल कर करना पड़ता था। अनाज को भोजन और बीज दोनों ही रूपों में बचा कर रखना आवश्यक था, इसलिए लोगों को इसके भंडारण की बात सोचनी पड़ी, क्योंकि अनाज रखेंगे तो अगली बार बोएंगे, खाएंगे, इसीलिए उनको उसको बचा के रखना ज़रूरी था, क्योंकि आगे के लिए ज़रूरी था। हम्म, बिल्कुल। अनाज को भोजन, बीज दोनों ही रूपों में बचा कर रखना आवश्यक था, इसलिए लोगों को इसके भंडारण की बात सोचनी पड़ी। बहुत से, जैसे कि यह है बीज के रूप में, खाद के रूप में, उपहार के रूप में, भंडारण के लिए कितने तरीके से हमें अनाज को रखना पड़ता है। बहुत से इलाकों में, बहुत से इलाकों में लोगों ने मिट्टी के बड़े-बड़े बर्तन बनाए, टोकरियाँ बुनी या फिर ज़मीन में गड्ढा खोदा। क्या तुम्हें लगता है कि शिकारी या भोजन संग्रह करने वाले बर्तन बनाते और उनका प्रयोग करते होंगे? अपने जवाब का कारण बताओ। इस क्वेश्चन का आंसर आपको आपके नोटबुक वगैरह में लिखना है फ्रेंड्स। जानवर चलते फिरते खाद्य भंडार, जानवर चलते फिरते खाद्य भंडार। जानवर बच्चे देते हैं जिससे उनकी संख्या बढ़ती है। अगर जानवरों की देखभाल की जाए तो उनकी संख्या तो बढ़ती ही है, साथ ही उनसे दूध भी प्राप्त हो सकता है, जो भोजन का एक अच्छा स्रोत है। यही नहीं, जानवरों से हमें मांस भी मिलता है। दूसरे शब्दों में पशुपालन भोजन के भंडारण का एक तरीका है। भोजन के अतिरिक्त जानवरों से और क्या-क्या लाभ मिल सकता है और जानवरों का उपयोग किस लिए होता है, इसका उत्तर दीजिए फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, जैसा कि इसमें पूछ रहा है कि क्या तुम बता सकते हो सबसे पहले कुत्तों को ही पालतू जानवर क्यों बनाया? फ्रेंड्स आप सोचिए, चलो मैं भी बताता हूँ। कुत्ते को ही मानव ने सबसे पहले पालतू जानवर क्यों बनाया? क्योंकि शायद इसलिए बनाया हो क्योंकि कुत्ता एक तो सबसे वफादार जानवर है, लेकिन पहले मानव को थोड़ी पता था ये सब कि कुत्ता वफादार जानवर है। तो मानव ने पहले तो सभी जानवरों की हरकतों को देखा होगा कि कौन कैसी हरकत करता है, और जब मानव एक जगह रहने लगा, वहाँ वो धीरे धीरे कृषि करने लगा, वहाँ पेड़ पौधे जो फल फ्रूट थे एक दो महीने के तो होंगे ही। तो मानव में जब स्थायीपन आया तो मानव ने कुत्ते को देखा उसकी हरकतों से, तो मानव को लगा कि ये हमारी मदद करेगा शिकार करने में। कुत्ते को मतलब मानव को लगा कि कुत्ते को पालने से ये हमारे शिकार करने में मदद करेगा और रात में भी हमारी रक्षा करेगा। जैसे कृषि करी और मानव तो सो गया, तो कुत्ता भौंक भौंक कर कोई जानवर आएगा तो उसको मानव को जगा देता था, या फिर वह अकेला भी भौंक कर किसी को नुकसान पहुंचाने वाले जानवरों को भगा देता रहा होगा, ऐसा सोचा होगा मानव ने। और या इसलिए भी कि कोई जंगली या किसी भी प्रकार का जानवर या मानव ही जब रात में वहाँ आसपास से गुजरता रहा होगा तब भी भौंक कर मानव को सचेत करता रहा होगा कि आसपास कुछ गड़बड़ है, जाग जाओ। तो इसलिए मानव ने अपनी रक्षा के लिए सबसे पहले कुत्तों को ही पालतू जानवर बनाया। फ्रेंड्स आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, आप भी इसको अच्छी तरह से लिख सकते हैं। आपको पता ही है, जैसे हम कुत्ते को एक दो दिन रोटी दे देते हैं तो अगले दिन वो अपने घर पक्का आता है। कुत्ता में अपनापन जल्दी आता है, बहुत जल्दी वो उसको अपना ही घर समझने लगता है, इसलिए बनाया। बसने की प्रक्रिया, लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को बसने की प्रक्रिया का नाम दिया गया है। अपनाए गए ये पौधे तथा जानवर अक्सर जंगली पौधों तथा जानवरों से भिन्न होते हैं। इसकी वजह यह है कि बसने की प्रक्रिया की दिशा में अपनाए गए पौधों या जानवरों को लोगों का लोग चयन करते हैं। उदाहरण के लिए, उदाहरण के तौर पर उन्हीं पौधों या तथा जानवरों का चयन करते हैं लोग जिनके बीमार होने की संभावना कम हो। मतलब लोग उन्हीं जानवरों और पौधों को पौधों को जब मानव बसने लगा तो उसने जो पौधे जो पौधे और जानवरों का चयन किया, जो पौधे और जानवरों का उन्होंने चयन किया, वो इसलिए चयन किया कि एक तो ऐसे जानवर हों जिनके बीमार होने की संभावना कम हो, और वो बीमार नहीं हो। यही नहीं, लोग उन्हीं पौधों को चुनते हैं जिनसे बड़े दाने वाले अनाज पैदा होते हों। बड़े दाने वाले अनाज पैदा होंगे, पेट जल्दी भर जाएगा छोटे वाले की जगह। साथ ही जिनकी मजबूत डंठलें अनाज के पके दानों को भार को संभाल सके, ऐसे पौधे के बीजों को संभाल कर रखा जाता है ताकि फिर से उगाने के लिए उनके गुण सुरक्षित रह सकें। उन्हीं जानवरों को आगे प्रजनन के लिए चुना जाता होगा, चुना जाता है जो आमतौर पर अहिंसक होते हैं। इसलिए हम देखते हैं कि पाले गए जानवर तथा कृषि के लिए अपनाए गए पौधे जंगली जानवरों तथा पौधों से धीरे धीरे भिन्न होते गए। मिसाल के तौर पर जंगली जानवरों की तुलना में पालतू जानवरों के दांत और सींग छोटे होते हैं। जंगली जानवरों की तुलना में जो पालतू जानवर थे उनके दांत और सींग छोटे होते हैं। जैसे ये दांत ये है पालतू जानवर के और ये है बड़े जानवर के। इन दांतों को देखो, इनमें से कौन सा जंगली सुअर का है और कौन सा पालतू सुअर का है। तो इसमें पता है छोटे दांत पालतू वाले हैं, बड़े जंगली वाले हैं। <clears throat> बसने की प्रक्रिया पूरी दुनिया में धीरे धीरे चलती रही। यह करीब बारह हजार साल पहले शुरू हुई। वास्तव में आज हम भो, जो भोजन करते हैं वो इसी बसने की प्रक्रिया की वजह से, मतलब मानव बसने लगा, मानव धीरे धीरे कृषि करने लगा, फसल उगाने लगा, उसी की प्रक्रिया की वजह से, जो बसने की प्रक्रिया थी उसी की वजह से आज का भोजन उपलब्ध हो रहा है। कितने संघर्ष किए थे मानव ने, आदि मानव ने पहले। कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसलों में गेहूँ, जौ आते हैं। उसी तरह सबसे पहले पालतू बनाए गए जानवरों में कुत्ते के बाद भेड़ बकरी आते हैं। सबसे पहले जो पालतू बनाए गए जानवरों में कुत्ते के बाद भेड़ बकरी आते हैं। जिस तरह प्राचीन फसलों में गेहूँ और जौ आते हैं, उसी तरह पहले पालतू बनाए गए जानवरों में कुत्ते, जो सबसे पहले तो कुत्ता था, उसके बाद भेड़ बकरी आते हैं। एक नवीन जीवन शैली, एक नवीन जीवन शैली। तुम किसी पौधे के बीज को बोकर देखो, तुम पाओगे कि इसे विकसित होने में कुछ वक्त लगता है। इसमें कुछ दिन, महीने या फिर साल लग सकता है। इसलिए जब पौधों, पौधे उगाने लगे तो उनकी देखभाल के लिए उन्हें एक जगह पर लंबे समय तक रहना पड़ा था। बीज बोने से लेकर फसलों के पकने तक पौधों की सिंचाई करने, खरपतवार हटाने, जानवरों और चिड़ियों से उनकी सुरक्षा करने जैसे बहुत से काम शामिल थे।
कटाई के बाद अनाज का उपयोग बहुत संभाल कर करना पड़ता था। जिस तरह मानव ने पहले फसल की, पहले मानव को फसल की और फसल करते हैं तो बहुत लंबा समय लगता है। इसी तरह से मानव को एक जगह रहना पड़ा। इस तरह मानव में स्थायीपन आया एक जगह रुकने का। और बीज बोने से लेकर फसलों के पकने तक उनको बहुत देखभाल करनी पड़ती थी। पानी देना, फसल में पानी देना और खरपतवार हटाना, नराई गुड़ाई करना, जानवरों और चिड़ियों से फसल की सुरक्षा करना जैसे बहुत से काम शामिल थे। कटाई के बाद अनाज का उपयोग किस तरह से करना है, धीरे धीरे और उसको बहुत संभाल कर करना पड़ता था, संभाल कर रखना पड़ता था क्योंकि जानवर नुकसान पहुंचा देते हैं। अनाज को भोजन और बीज दोनों ही रूपों में बचा कर रखना आवश्यक था, क्योंकि यदि पूरा को नष्ट कर देंगे तो अगला बोने के लिए कुछ नहीं रहेगा। कैसे कैसे वो कृषि करने लगे, इसलिए अनाज को बचा कर रखना भी उनकी बहुत ज़िम्मेदारी थी, क्योंकि उस समय मकान तो होते नहीं थे, ऐसे ही खुले में गुफाओं में या कहीं रखते थे। आवश्यकता इसलिए लोगों को इसके भंडारण की बात सोचनी पड़ी कि कहाँ रखें अनाज को। बहुत से इलाकों में लोगों ने मिट्टी के बड़े बर्तन, बड़े बड़े बर्तन बनाए। अनाज को रखने के लिए लोगों ने मिट्टी के बड़े बड़े बर्तन बनाए, टोकरियाँ बुनी या फिर ज़मीन में गड्ढा खोदा। ज़मीन में गड्ढा खोद कर अनाज को सुरक्षित रखना था उनको, खाने के लिए भी और अगले साल या अगली फसल को बोने के लिए भी। क्या तुम्हें लगता है कि शिकार या भोजन संग्रह करने वाले बर्तन बनाते और उनका प्रयोग करते होंगे? अपने जवाब का कारण बताओ। क्या तुम्हें लगता है कि शिकार या भोजन संग्रह करने वाले बर्तन बनाते और उनका प्रयोग करते होंगे? बिल्कुल शिकार करते थे, लेकिन धीरे धीरे शिकार कम करना कर दिया होगा उन्होंने, क्योंकि उनको खाने के लिए कृषि वगैरह करने लग गए तो, और शिकार से ही तो वो आए हैं कृषि करने, तो बर्तन तो बनाएंगे ही और अनाज को सुरक्षित रखना इसलिए। जानवर चलते फिरते खाद्य भंडार। जानवर बच्चे देते हैं जिससे उनकी संख्या बढ़ती है। जानवर क्या है, बच्चे देते हैं जिससे उनकी संख्या बढ़ती है। अगर जानवरों की देखभाल की जाए तो उनकी संख्या तो बढ़ती ही है, साथ ही उनसे दूध भी प्राप्त हो सकता है, जो भोजन का एक अच्छा स्रोत है। यही नहीं, जानवरों से हमें मांस भी मिलता है। दूसरे शब्दों में पशुपालन भोजन के भंडारण का एक तरीका है। भोजन के अतिरिक्त जानवरों से और क्या-क्या मिल सकता है? आज जानवरों का उपयोग किस लिए होता है, आइए जानते हैं दोस्तों। आओ आरंभिक कृषकों और पशुपालकों के बारे में पता करें। मानचित्र दो, देखो, क्या तुम्हें कई नीले वर्ग दिखाई दे रहे हैं? मानचित्र दो का पता करो और देखो, मानचित्र दो में पता करो मतलब कि नीले वर्ग कहाँ पर हैं। इनमें से प्रत्येक बिंदु उस जगह को दर्शाता है जहाँ पुरातत्वविदों को शुरुआती कृषकों और पशुपालकों के होने के साक्ष्य मिले हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पुरातत्वविद से मतलब है कि पुरातत्व का मतलब होता है भौतिक अवशेषों के माध्यम से प्राचीन और हाल के मानव अतीत का अध्ययन करना। प्राचीन और वर्तमान में मानव का अतीत, मानव अतीत का अध्ययन करना। किस तरह से मानव का विकास हुआ, किस तरह से कोई वस्तु मिलती है, चीज़ मिलती है पुरानी, उनको पुरातत्वविद मिलियन वर्ष पुराने, मिलियन वर्ष पुराने जीवाश्मों का अध्ययन कर सकते हैं, या वे वर्तमान समय में बीसवीं सदी की इमारतों का अध्ययन भी कर सकते हैं। पुरातात्विक कितने भी वर्ष पुराने हों उनका अध्ययन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, देखते हैं अपन नीले वर्ग को देखते हैं जहाँ पर, जहाँ पर कृषकों और पशुपालकों के होने के साक्ष्य मिले हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको नीले वर्ग दिखाई दे रहे होंगे, इसमें ये रहा, यहाँ पर, यहाँ पर आप इनको पढ़ सकते हैं। इसलिए तो बोल रहा हूँ अपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, वहाँ पर इन सबकी पीडीएफ आपको भेजी जाएगी। आप टेलीग्राम पर बने रहें और अपनी वीडियो की जो भी लिंक अपडेट होगी वो भी वहाँ पर भेज दी जाएगी, इसलिए ज़रूर ज्वाइन करें अपने टेलीग्राम चैनल को। वहाँ इसको आप अच्छे से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। इस मैप की फ़ोटो वहाँ भेज दी जाएगी आपको और पीडीएफ भी एक साथ सबकी एक साथ भेज दी जाएगी अपनी क्लासेज ख़त्म होने के बाद, कंप्लीट कोर्स के बाद। थैंक यू फ्रेंड्स, चलिए आगे चलते हैं। हमने अभी देखा कि जो नीले वर्ग थे वहाँ कृषकों और पशुपालकों के होने के साक्ष्य मिले। उस मैप का फोटो आपको अपने टेलीग्राम पर भेज दिया जाएगा और इन सब की पीडीएफ भी आपको एक साथ भेज दी जाएगी, जिससे आपको ढूंढने में दिक्कत ना हो। अब यहाँ आप इन क्लासेज को लीजिए। ये पूरे उपमहाद्वीप में पाए गए हैं। ये जो कृषक और पशुपालकों के जो साक्ष्य हैं ये पूरे उपमहाद्वीप में पाए गए। देख, देखा था आपने पूरे इंडिया में इधर उधर सब जगह पा रखे हैं। इनमें सबसे महत्वपूर्ण पश्चिमोत्तर क्षेत्र है। आधुनिक कश्मीर में, आधुनिक कश्मीर में पूर्वी तथा दक्षिणी भारत में पाए गए हैं। पश्-, इनमें सबसे महत्वपूर्ण पश्चिमोत्तर क्षेत्र में, आधुनिक कश्मीर में और पूर्वी तथा दक्षिणी भारत में पाए गए हैं। वास्तव में ये निर्दिष्ट स्थान कृषकों और पशुपालकों की बस्तियां थी या नहीं, इसे जांचने के लिए वैज्ञानिक खुदाई में मिले पौधों और पशुओं की हड्डियों के नमूनों का अध्ययन करते हैं। इनमें से सबसे रोचक जले हुए अनाज के दानों के अवशेष हैं। ऐसा लगता है कि ये गलती से या फिर जानबूझकर जलाए गए होंगे।
वैज्ञानिकों, वैज्ञानिक इन अनाज के दानों की पहचान कर सकते हैं। इस तरह हमें पता चलता है कि उपमहाद्वीप के विभिन्न भागों में बहुत सारी फसलें उगाई जाती रही होंगी। वैज्ञानिक विभिन्न जानवरों की हड्डियों को भी पहचान कर सकते हैं। वैज्ञानिक जो हैं हमारे पुरातत्वविद, वो विभिन्न जानवरों की हड्डियों की भी पहचान कर सकते हैं कि ये हड्डी किस जानवर की है, ये हड्डी किस जानवर, चाहे कितनी भी मिलियंस वर्ष पुरानी हो, कितने भी लाखों साल पुरानी हो। स्थायी जीवन की ओर पुरातत्वविदों को कुछ पुरास्थलों पर झोपड़ियों और घरों के निशान मिले, जैसे कि बुर्ज होम वर्तमान कश्मीर में, कश्मीर में जो अभी जो वर्तमान कश्मीर है वहाँ पर बुर्ज होम जगह है, वहाँ पर पुरातत्वविदों को झोपड़ियों घरों के निशान मिले हैं। बुर्ज होम के लोग गड्ढे के नीचे घर बनाते थे जिन्हें गर्तवास कहा जाता है। जो गड्ढे के नीचे घर बनाते थे उन्हें गर्तवास कहा जाता है। इनमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ होती थी, इससे उन्हें ठंड के मौसम में सुरक्षा मिलती होगी। पुरातत्वविदों को झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों ही स्थानों पर आग जलाने की जगह मिली है। <clears throat> पुरातत्वविदों को देखो, जो झोपड़ी थी उसके घर के अंदर और बाहर दोनों ही जगह पर आग जलाने की जगह मिली है कि पहले ऐसा लगता है कि मौसम के अनुसार घर के अंदर या बाहर खाना पकाते होंगे पहले मानव। एक गर्तवास का चित्र बनाओ, एक गर्तवास का चित्र बनाओ, जिस तरह की वो खे ये गड्ढा बनाते थे, गड्ढे में अंदर सीढ़ियाँ बनाते थे और अंदर घर बनाते थे। इस तरह से बहुत सारी जगहों से पत्थरों के औजार भी मिले हैं। पत्थरों के ऐसे और ऐसे औजार भी मिले मानव को, अलग-अलग तरह के मानव को पत्थरों के औजार भी मिले थे। इनमें से कई ऐसे हैं जो पुरापाषाण, पुरापाषाण युगीन उपकरणों से भिन्न हैं, इसलिए इन्हें नवपाषाण युग का माना गया है। इनमें वे औजार भी हैं जिनकी धार को अधिक पैना करने के लिए उन पर पॉलिश चढ़ाई जाती थी। ओखली और मूसल, मूसल का प्रयोग अनाज पीसने के लिए किया जाता है। उसी तरह प्राचीन प्रस्तर युगीन औजारों का निर्माण और प्रयोग लगातार होता रहा। कुछ औजार हड्डियों से भी बनाए जाते थे। इस तरह मानव ने ये औजार बनाए थे। इस तरह से नवपाषाण युग के कुछ उपकरण नवपाषाण काल में मानव ने ये औजार बनाए। पहले पुरापाषाण काल था, फिर नवपाषाण काल आया। फ्रेंड, यदि आपने चैप्टर फर्स्ट नहीं देखा तो उसको ज़रूर देखें, उसके बाद इसको देखें, आने वाले सभी चैप्टरों को देखें। आपको इसकी प्लेलिस्ट अपने चैनल पर मिल जाएगी। प्लेलिस्ट ऑप्शन में हर सब्जेक्ट की मिलती जाएगी आपको। जिस तरह सब्जेक्ट होता जाएगा कंप्लीट, उसी तरह आपको प्लेलिस्ट भी मिलती जाएगी इसकी अभी से। और फ्रेंड्स, अपने चैनल पर बने रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, अपने चैनल को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। फ्रेंड्स, आपके लिए सब कुछ पढ़ाया जाएगा यहाँ पर कक्षा छः से बारहवीं तक, एक एक किताब को, एक एक चैप्टर को। फ्रेंड्स, इसमें लिखा है, क्या तुम कल्पना कर सकते हो कि इस पात्र में क्या रखा है? क्या तुम कल्पना कर सकती हो, क्या कर सकते हो इस पात्र में क्या रखा होगा? क्या रखा होगा बताइए फ्रेंड्स।
इनमें मानव अपनी ज़रूरत की चीज़ों को रखता होगा, क्या पता, इसलिए ये बर्तन मिट्टी के बर्तन मिले मानव को, पुरातत्वविदों को। नवपाषाण युग के पुरास्थलों से कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं। कभी-कभी इस पर अलंकरण भी किया जाता था। <clears throat> इन पर मतलब डिजाइन देते थे मानव, पहले बर्तनों पर डिजाइन भी कर देते थे वो। फ्रेंड्स देखो, ये मिट्टी का पात्र है। क्या तुम कल्पना कर सकते हो या कर सकते हो कि इस पात्र में क्या रखा होगा? फ्रेंड्स, इस पात्र में मानव की ज़रूरत की कुछ चीज़ें रखी होंगी खाने पीने की। नवपाषाण युग के पुरास्थलों से कई प्रकार मिट्टी के बर्तन मिले हैं। कभी-कभी इन पर अलंकरण भी किया जाता था। जो ये बर्तन हैं इन पर मानव इस तरह से अलंकरण, चित्रकारी, पेंटिंग भी करता था। बर्तनों का उपयोग चीज़ें रखने के लिए किया जाता था, जो मानव की चीज़ें थी दैनिक जीवन की, खाने पीने की, कुछ भी जानवरों से बचाने के लिए उसमें रख देते थे। बर्तनों में बड़े-बड़े बर्तन थे। धीरे-धीरे लोग बर्तनों का प्रयोग खाना बनाने के लिए भी करने लगे। मानव खाना बनाने के लिए बर्तनों को बनाने लग गया, फिर बर्तनों में खाना बनाते थे, खाने के लिए भी बर्तन बनने लग गए। चावल, गेहूँ, दलहन जैसे अनाज अब आहार का महत्वपूर्ण हिस्सा बन गई थी। मानव के मानव ने चावल, गेहूँ तथा दलहन को अपने आहार का, अपने भोजन का महत्वपूर्ण हिस्सा बना लिया था। अब वो शिकार करना बंद कर दिया उन्होंने धीरे धीरे, और इधर उधर खाने के लिए वो अलग अलग जगह जाते थे, वो भी बंद कर दिया मानव ने। फ्रेंड्स, आप इसको देख सकते हैं, आप दो की स्पीड में देख सकते हैं। और प्लीज़ अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स अपने दोस्तों के साथ, टेलीग्राम, व्हाट्सएप ग्रुप में जहाँ भी। और आपके साथी गणेश के लिए अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाएं ज़रूर अपनी क्लासेज को डेली। फ्रेंड्स, फ्री क्लासेज हैं एकदम, और बहुत ही शानदार तरीके से आपको पढ़ाया जा रहा है पूरी एक्सप्लेन के साथ। इसके लिए कपास जैसे आवश्यक पौधे उगाए जा सकते थे। फ्रेंड्स, कपड़े बुनने के लिए कपास जैसे पौधे भी उगाए जा सकते थे। क्या ये परिवर्तन हर जगह एक साथ ही आ गए होंगे? ऐसी बात नहीं है, एक जगह थोड़ी आता है हर परिवर्तन। पहले एक जगह आता है, फिर धीरे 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 फेमस होता जाता है, प्रसिद्ध होता जाता है। एक तरफ जहाँ कई जगहों पर स्त्री पुरुष शिकार और भोजन करने, भोजन संग्रह करने का काम कर रहे थे, वहीं अन्य लोगों ने हजारों सालों के दरमियान धीरे धीरे खेती और पशुपालन को अपना लिया। धीरे धीरे लोगों ने हजारों सालों के जो, जो चले आ रहे थे उनसे खेती और पशुपालन को अपना लिया। बहुत जगह लोग मौसम के मुताबिक बदल बदल कर अपनी जीविका चलाया करते थे कि इस मौसम में ये फसल होती है, अगले मौसम में वो होती है। इस तरह से अपनी जीविका चलाया करते थे लोग बाग।
सूक्ष्म निरीक्षण, मेहरगढ़ में जीवन मृत्यु, मानचित्र दो पृष्ठ तेरह में मेहरगढ़ ढूंढो। दोस्तों मानचित्र दो है, उसके पृष्ठ तेरह पर है वो, उसमें मेहरगढ़ ढूंढना है। अभी ढूंढते हैं। यह ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है मेहरगढ़। अपन मेहरगढ़ को देखते हैं। फ्रेंड्स आपको इसमें मेहरगढ़ दिखाई दे रहा होगा, यदि नहीं दिखा रहा तो अपन ढूंढते हैं। देखिए ये रहा मेहरगढ़। यहाँ से ईरान को ये जो मेहरगढ़ है, मेहरगढ़ था मैप में, वो ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्तों में से है। बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। मेहरगढ़ संभवतः वह स्थान है जहाँ के स्त्री पुरुषों ने इस इलाके में सबसे पहले जौ, गेहूँ उगाना और भेड़ बकरी पालना सीखा। यहाँ विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियाँ मिली हैं। इसमें हिरण तथा सुअर जैसे जंगली जानवरों तथा भेड़ बकरियों की हड्डियाँ हैं। मेहरगढ़ में इसके अलावा चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष भी मिले हैं। प्रत्येक घर में चार या उससे ज़्यादा कमरे हैं, जिनमें से कुछ संभवतः भंडारण के काम आते होंगे। ये मेहरगढ़ का चित्र है। मेहरगढ़ के घर शायद ऐसे देखते होंगे। तुम जिस घर में रहते हो उसके साथ इस घर की क्या समानता है? इस घर में चार कमरे हैं, ये चौकोर है। प्रत्येक घर में चार और उससे ज़्यादा कमरे हैं। इस तरह के वहाँ घर मिले हैं। मृत्यु के बाद सामान्यतः मृतक के सगे संबंधी उसके प्रति सम्मान जताते हैं। लोगों की आस्था है कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है, इसलिए कब्रों में मृतकों के साथ कुछ सामान भी रखे जाते थे। मेहरगढ़ में कई ऐसी ऐसी कई कब्रें मिली हैं मेहरगढ़ में। एक कब्र एक मृतक के साथ एक बकरी को, एक कब्र में एक मृतक के साथ एक कब्र है, इसमें एक आदमी है, एक मृतक के साथ एक बकरी को भी दफनाया गया है। एक इसमें एक इसमें बकरी को भी दफनाया गया है। इस तरह की वहाँ पर कब्रें हैं। संभवतः इसे परलोक में मृतक के साथ खाने के लिए रखा गया होगा। पहले मानव मांसाहारी था, कुछ भी मतलब खा लेता था, तो अभी भी बहुत से लोग खाते हैं, ऐसी बात नहीं है। देखिए ये मानव है, इसमें इसके साथ बकरी को भी रखा गया था। मेहरगढ़ कब्र का चित्र, क्या तुम बकरी के कंकाल को पहचान सकते हो? क्या तुम बकरी के कंकाल को पहचान सकते हो? पहचानिए इस चित्र में बकरी के कंकाल को। अन्यत्र फ्रांस में की गई चित्रकारी। अपने एटलस में फ्रांस ढूंढो। जो एटलस होता है, आप सभी एटलस रखिए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का, और हिंदी या इंग्लिश में किसी भी लैंग्वेज में ला सकते हैं आप। इंग्लिश लैंग्वेज में लाएँ तो और सही है, हिंदी में भी ला सकते हैं।
अपने एटलस में फ्रांस ढूंढो, जो एटलस है, मैप है, उसमें फ्रांस ढूंढो। यह चित्र फ्रांस की एक गुफा का है। इस पुरास्थल की खोज लगभग सौ साल पहले चार स्कूली छात्रों ने की थी। चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको फ्रांस एटलस में। दोस्तों जैसे आपने देखा अभी फ्रांस दिखाया था वर्ल्ड के मैप में, अपना इंडिया भी दिख रहा था, तो आप भी देख सकते हैं। चार स्कूली छात्रों ने क्या की थी, उस गुफा पुरास्थल की खोज की थी, जो कि कहाँ पर है, फ्रांस में। इस तरह के चित्र लगभग दो बीस हजार साल पहले से लेकर दस हजार साल पहले के बीच बनाए गए होंगे। इन इसमें इनमें से कई जानवरों के चित्र हैं। इनमें जंगली घोड़े, गाय, भैंस, गेंडा, रेनडियर, बारहसिंगा, सुअरों के गहरे चमकीले रंगों से चित्रित किया गया है और इन रंगों को लोह अयस्क और चारकोल जैसे खनिज पदार्थों से बनाया जाता था। यह संभव है कि इन चित्रों को उत्सवों के अवसर पर बनाया जाता था या फिर इन्हें शिकारियों द्वारा शिकार पर निकालने से पहले कुछ अनुष्ठानों के लिए बनाया गया होगा। ये जो चित्र बन रहे हैं यहाँ पर, ये गुफा के अंदर जो कि चार स्कूली छात्रों ने ये की, खोज की थी इस गुफा की, इसमें बन रहे हैं जंगली घोड़े, गाय, भैंस, गेंडा, रेनडियर, बारहसिंगा, सुअरों के चित्र बन रहे हैं। देखो आप दिखाई दिख रहे होंगे आपको इस गुफा के अंदर चित्र। इन रंगों को लोएस्क और चारकोल जैसे खनिज पदार्थों से बनाया जाता था। इन चित्रों को उत्सवों के अवसर पर बनाया जाता था या फिर इन्हें शिकारियों के द्वारा शिकार निकालने से पहले कुछ अनुष्ठानों के लिए बनाया जाता होगा। एक नवपाषाणिक एक नवपाषाणिक पुरास्थल एटलस में तुर्की ढूंढें। एटलस में तुर्की ढूंढ सकते हैं, जो फ्रांस के इधर नीचे के साउथ में इधर और फ्रांस के साउथ में और ईस्ट में नीचे के साइड में तुर्की मिल जाएगा। नवपाषाण युग के सबसे प्रसिद्ध पुरास्थलों में एक चताल ह्यूक तुर्क में है। एक चताल हुर्क तुर्की में है। यहाँ दूर दराज स्थानों से कई चीज़ें लाई जाती थी और इनका उपयोग किया जाता था, जैसे सीरिया से लाया गया चकमक पत्थर, लाल सागर की कौड़ियाँ, भूमध्य सागर की सीपियाँ। ध्यान रहे उस समय तक पहिए वाले वाहनों का विकास नहीं हुआ था। लोग सामान खुद या जानवर पीठ पर लाद कर ले जाया करते थे। पहले के नवपाषाण पुरास्थल उस समय वाहनों का इतना विकास नहीं हुआ, बिल्कुल ही नहीं हुआ ज़्यादा। तो क्या बताओ कौड़ियों तथा सीपियों का उपयोग क्या उपयोग होता था? कौड़ियों तथा सीपियों का क्या उपयोग होता था?
फ्रेंड्स, यहाँ पर कल्पना करो क्वेश्चन है, तुम आज से बारह हज़ार साल पहले पत्थर की एक गुफा में रहते हो। पृष्ठ चौदह पर देखो, तुम्हारे तुम्हारे मामा गुफा की एक भीतरी दीवार पर चित्र बना रहे हैं और तुम उनकी सहायता करना चाहते हो। तुम रंग बनाओगे, रेखाएं खींचोगे या फिर उसमें रंग भरोगे। तुम्हारे मामा कौन कौन सी कहानियाँ सुनाएंगे, इसके बारे में आप लिख दीजिए। आओ पूरा करें, इनको कर दीजिए फ्रेंड्स। ये क्वेश्चन है और इनकी पीडीएफ सभी आपको वहाँ मिल जाएगी। अगले चैप्टर तीन की तरफ आपको कल पढ़ाते हैं। Thank you friends, thank you, okay, thank you so much friends. कल की क्लास लेना नहीं भूलें, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। Thank you. नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं GANESH MANDAWAT आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल टारगेट विद गणेश में। दोस्तों, जैसा कि अपन NCERT सीरीज चला रखी है और आज हम कक्षा छः के हमारे अतीत फर्स्ट बुक के चैप्टर तीन पर पहुंच गए हैं। जो हिस्ट्री की बुक है कक्षा छः की, उसका चैप्टर तीन को आज हम अध्ययन करेंगे। हमने दो चैप्टरों का बहुत ही अच्छी तरीके से अध्ययन किया है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले आप उन वीडियो को देख कर आएँ, फिर इस वीडियो को ज़रूर देखें। और दोस्तों, इसमें हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल जितनी भी सभ्यता हैं उनके बारे में चैप्टर है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप उन दोनों वीडियो को देख कर आएँ और उनकी लिंक अपने इसकी डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी दोनों वीडियो की, आप ज़रूर देखें फ्रेंड्स। चलिए शुरुआत करते हैं। पुराने भवन का संरक्षण। ये दो बच्चे हैं, इनके माइंड में कुछ चल रहा है तो ये पुराने भवन के लिए कुछ बोल रहे हैं। जसपाल और हरप्रीत अपने घर के पास की गली में क्रिकेट खेल रहे थे। ये जसपाल और हरप्रीत दो बच्चे हैं जो अपने घर में गली रहती है गांव में, वहाँ क्रिकेट खेल रहे थे। उन्होंने देखा कि कुछ लोग उस खंडर की तरफ तारीफ कर रहे थे। जो खंडर था, पुराना घर था, पुराना भवन था, उसकी तारीफ कर रहे थे। जिसे गली के बच्चे क्या कहते थे, भूतहा घर कहते थे, जिसकी जिसमें भूत रहते हैं उसे भूतहा घर कहा जाता है। एक ने कहा, इसकी वास्तुकला को देखो, क्या आपने कहीं लकड़ी पर इतनी सुंदर नक्काशी देखी है? दूसरी महिला ने कहा, हमें मंत्री जी को पत्र लिखकर कहना चाहिए कि वह इस खूबसूरत घर को सुरक्षित रखने के लिए इसकी मरम्मत कराने की व्यवस्था करें। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देखते हैं आजकल भी सरकार करती है, जो पुराना कुछ भी है प्रसिद्ध, उनकी मरम्मत करवाती है, उनको सुरक्षित रखना चाहते हैं भविष्य के लिए कि इनको हानि नहीं पहुंचे, हमारे आने वाली पीढ़ियां भी उनको देखें, जानें कि पहले किस तरह की नक्काशी की जाती थी, किस तरह से बनाया जाता था। यह सब सुनकर जसपाल और हरप्रीत सोचने लगे कि इस पुराने खंडर से लोगों को इतना लगाव क्यों हो सकता है, लोगों का इतना लगाव क्यों हो सकता है। तो दोस्तों, इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि वो पुराना खंडर कौन सा था, कैसा था, हरप्रीत और इनके बारे में। हड़प्पा की कहानी दोस्तों, हड़प्पा की कहानी। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें दोस्तों, शेयर भी करें। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। अपने Telegram channel target with Ganesh में ज्वाइन हो जाएं और वहाँ पर आपको पीडीएफ वगैरह सभी मिलती रहेंगी time to time target with Ganesh पर। <clears throat> हड़प्पा की कहानी। अक्सर पुरानी इमारत अपनी कहानी बताती है। लगभग डेढ़ सौ साल पहले जब पंजाब में पहली बार रेलवे लाइनें बिछाई जा रही थी तो इस काम में जुटे इंजीनियरों को अचानक हड़प्पा पुरा स्थल मिला। लगभग डेढ़ सौ साल पहले पंजाब था अपना, अभी ये पंजाब अपना भारत में भी है, पंजाब पाकिस्तान में भी है, पहले एक ही पंजाब था ये। डेढ़ सौ साल पहले जब इस पंजाब में पहली बार रेलवे की लाइनें बिछाई जा रही थी तो इस काम में जुटे इंजीनियरों को अचानक हड़प्पा पुरा स्थल मिला। जो हड़प्पा शहर था सबसे पुराना, वो मिला जो आधुनिक पाकिस्तान में है, जो अभी तो पाकिस्तान में है वर्तमान में वो। उन्होंने सोचा कि इस एक ऐसा खंडर है जहाँ से अच्छी ईंटें मिलेंगी, कि एक ऐसा खंडर है जहाँ से अच्छी ईंटें मिलेंगी। जब ईंटों की इतनी व्यवस्था नहीं थी तो इनको वहाँ से अच्छी ईंटें मिली। यह सोचकर वे हड़प्पा के खंडरों से हजारों ईंटें उखाड़ ले गए। हड़प्पा के शहरों से हजार। फ्रेंड्स, जो हमारे इंजीनियरों को हड़प्पा पूरा स्थल मिला जो भी आधुनिक पाकिस्तान में, वह एक ऐसा खंडर है। उन्होंने उन्होंने देखा कि यहाँ तो एक ऐसा खंडर है जहाँ से हमें बहुत सारी ईंटें मिल सकती हैं रेलवे लाइन बिछाने के लिए। उन्होंने जहाँ से अच्छी ईंटें मिलेंगी, सच में ऐसा ही हुआ। उन्होंने खंडरों से हजारों ईंटें उखाड़ ले गए जिससे उन्होंने रेलवे लाइन बिछाई। इससे कई इमारतें पूरी तरह नष्ट हो गई। जो हड़प्पा सभ्यता की जो इमारतें थी वो नष्ट हो गई थी क्योंकि वो ईंटों को उखाड़ ले गए। उसके बाद लगभग अस्सी साल पहले पुरातत्वविदों ने इस स्थल को ढूंढा। उसके बाद लगभग अभी अस्सी साल पहले, मतलब दो हज़ार तेईस से अस्सी साल पहले पुरातत्वविदों ने इस स्थल को ढूंढा और तब पता चला कि खंडर उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। जो ये खंडर था वो उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। क्योंकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, इसलिए बाद में मिलने वाले इस तरह के सभी पुरास्थलों में जो इमारतें और चीज़ें मिली उन्हें हड़प्पा सभ्यता की इमारतें कहा गया। जो भी यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता की जो चीज़ें मिली, कुछ भी मिला यहाँ, कोई भी बर्तन वगैरह या कोई भी आइटम मिला, वो हड़प्पा सभ्यता की इमारतें कही गई, इमारतें मिली। इन शहरों का निर्माण लगभग सैंतालीस सौ साल पहले हुआ था। हड़प्पा सभ्यता का निर्माण कब हुआ था? लगभग सैंतालीस सौ साल पहले हुआ था।
प्राय पुरानी इमारतों को तोड़कर उनकी जगह नए भवन बनाए जाते हैं। क्या तुम्हें लगता है कि पुरानी इमारतों को सुरक्षित रखना चाहिए? इन नगरों की क्या विशेषता थी? इन नगरों की क्या विशेषता थी? इन नगरों में से कई को दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया था। प्राय पश्चिमी भाग छोटा था लेकिन ऊंचाई पर बना था। प्राय पश्चिमी भाग छोटा था और ऊंचा ऊंचाई पर बना था और पूर्वी हिस्सा बड़ा था लेकिन वह निचले इलाके में था। ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने नगर दुर्ग कहा है और निचले हिस्से को निचला नगर कहा है। दोनों हिस्सों की चार दीवारें पक्की ईंटों की बनाई जाती थी। इसकी ईंटें इतनी अच्छी पक्की थी कि हजारों साल बाद आज तक उनकी दीवारें खड़ी रही। इतनी पक्की ईंटें थी कि हड़प्पा सभ्यता में आज तक उनकी दीवारें खड़ी हैं, इतनी पक्की थी। देखिए उस समय उस टाइम कितनी अच्छी ईंटें बनाई जाती होंगी दोस्तों। फ्रेंड्स, अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेते हैं प्लीज़। धीरे धीरे ही हम आगे बढ़ते जाएंगे लक्ष्य की ओर और, और कक्षा बारहवीं तक की सभी NCERT को कक्षा छः से बारहवीं तक को हम पढ़ेंगे। आप अपने चैनल पर बने रहें, नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। कक्षा छः से बारहवीं की हर सब्जेक्ट की NCERT अपन को पढ़नी है। दीवार बनने बनाने के लिए ईंटों की चिनाई इस तरह करते थे जिससे कि दीवारें खूब मजबूत रहे। और आपको कहीं से भी बुक लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको वही बुक पढ़ाई जा रही है यहाँ पर। <clears throat> आप बिना मतलब रुपये नहीं काटें तो और भी सही रहेगा। ये नगर आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब और सिंध प्रांतों, भारत के गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब प्रांतों में मिले हैं। इन सभी स्थलों से पुरातत्वविदों को पुरातत्वविदों को अनेक वस्तुएं, अनेक अनोखी वस्तुएं मिली हैं, जैसे कि मिट्टी के लाल बर्तन जिन पर काले रंग के चित्र बने थे, पत्थर के बाट, मोहरें, मनके, तांबे के उपकरण और पत्थर के लंबे ब्लेड आदि। कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई थी। दोस्तों ये देख सकते हैं आप मैप को, इसमें आपको बहुत कुछ दिखाई दे रहा होगा, जैसे लोथल है, धोलावीरा है, सुरकोटड़ा है, मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, राखीगढ़ी है, कालीबंगा है। दोस्तों कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई थी। मिसाल के तौर पर मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो में खास तालाब बनाया गया था, जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार कहा। जो यहाँ पर एक तालाब था, जो यहाँ पे उसमें सीढ़ियाँ भी लगी थी और उसके चारों तरफ शायद रूम भी बनाए गए थे, उसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार कहा। जो आजकल की बाथरूम रहती है इस तरह वहाँ पर वो तालाब नहाने के लिए था।
इसलिए उन्होंने महान स्नानागार कहा। इस तालाब को बनाने में ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया था। इसमें पानी का रिसाव रोकने के लिए प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाई जा गई थी। इस सरोवर में दो तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनाई गई थी और चारों ओर कमरे बनाए गए थे। दोस्तों, इसमें चारों ओर कमरे भी बने थे और दो तरफ सीढ़ियाँ भी थी इस तालाब में उतरने के लिए। इसमें भरने के लिए पानी कुएं से निकाला जाता था। उपयोग के बाद इसे खाली कर दिया जाता था। इस तालाब को भरते थे नहाने के लिए और इसमें पानी कुएं से निकालते थे और, और इसको मतलब नहाने के बाद, उपयोग के बाद इसे खाली करके नाली में निकाल दिया जाता था। शायद यहाँ विशिष्ट नागरिक विशेष अवसरों पर स्नान किया करते थे। यहाँ पर जो खास मेहमान थे, खास नागरिक थे, वो विशेष अवसरों पर स्नान किया करते थे। कालीबंगा और लोथल जैसे अन्य नगरों में अग्निकुंड मिले हैं। कालीबंगा, लोथल जैसे अन्य नगर थे फ्रेंड्स, वहाँ पे अग्निकुंड भी मिले हैं, जहाँ संभवतः यज्ञ किए जाते होंगे, जहाँ संभवतः यज्ञ किए जाते होंगे। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े बड़े भंडार गृह भी मिले हैं। आप देख सकते हैं यह है वो महान स्नानागार। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आपकी आंखों से महान स्नानागार को, जो नहाने के लिए देखिए ये तालाब है और इसे हमारे पुरातत्वविद खोजकर्ताओं ने महान स्नानागार नाम दिया है। इसमें सीढ़ियाँ आ रही हैं, एक सीढ़ी इधर से जा रही है और इसके यहाँ पर चारों ओर कमरे बनाए गए थे, जो अभी तो है नहीं है, टूट फूट गए हैं। अब अपन देखते हैं हड़प्पा भवन, नाले और सड़कें। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी बुक्स हैं, आप ज़रूर पढ़ें, आपका नॉलेज इतना बढ़ जाएगा कि आप कल्पना नहीं कर सकते। यूपीएससी, पीसीएस जैसी एग्जाम में लिखने में आंसर राइटिंग बहुत ही उपयोगी हो गई। भवन, नाले और सड़कें। हड़प्पा के नगरों में ईंटों की चिनाई। इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिलें होते हैं, होते थे। घर के आंगन के चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। अधिकांश घरों में एक अलग स्नान घर होता था और कुछ घरों में कुएं भी होते थे। भवन, नाले और सड़कें। इन घरों के घर, इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिलों के होते थे। जो हड़प्पा या मोहनजोदड़ो में जो घर थे नगरों के, वो या तो एक मंजिल के, या तो एक मंजिल के या फिर दो मंजिल के होते थे, या फिर दो मंजिल के होते थे। घर के आंगन चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। घर के आंगन, जो घर में आंगन था, जैसे ये आंगन है, इसके चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। जैसे आज बीच में जो रहता है ना हॉल, चौक वगैरह बोलते हैं, इस तरह से। कई नगरों में ढके हुए नाले थे।
ढके हुए नाले भी बनाए गए थे वहाँ। इन्हें सावधानी से सीधी लाइन में बिछाया, बनाया जाता था। हर नाली में हल्की ढलान होती थी ताकि पानी आसानी से बह सके। अक्सर घरों की नालियों को सड़कों की नालियों से जोड़ दिया जाता था। जो घरों की नालियाँ थी उन्हें सड़कों की नालियों से जोड़ दिया जाता था, जो बाद में बड़े नाले में मिल जाती थी। नालों के ढके होने के कारण इनमें जगह जगह पर मेन हॉल बनाए गए थे, जिनके ज़रिए इनकी देखभाल और सफाई की जा सके। जैसे जो नाली जा रही है, इसमें से और छोटी नालियाँ आती थी और ये बड़ी नाली बन जाती थी और इसमें वे बीच में ढक्कन बनाए गए थे ताकि इनकी सफाई कर सके समय समय पर। आज भी ऐसा होता है। घर, नाले और सड़कों का निर्माण योजनाबद्ध तरीके के साथ, तरीके से एक साथ किया जाता था, योजनाबद्ध तरीके से किया जाता था। यहाँ पर वर्णित घरों और पिछले अध्याय में वर्णित, पिछले अध्याय में वर्णित घरों में तुम्हें क्या अंतर दिखाई देता है? कोई दो अंतर बताओ। फ्रेंड्स, इसको आप लिखिए। पिछला अध्याय वन और टू यदि आपने नहीं पढ़ा तो उसको ज़रूर पढ़ें, फिर अध्याय तीन को पढ़ें। आपको चैप्टर वाइज पढ़ना है तो आपको समझ में एकदम फिट बैठेगा दिमाग में, आप जीवन में कभी नहीं भूल पाओगे, क्योंकि हम, हम अलग ही तरह से पढ़ रहे हैं। हम फोटोओं को भी देख रहे हैं साथ में, कैसे थे, कहाँ थे, और अच्छी डिटेल के साथ भी पढ़ रहे हैं, और ऐसे क्वेश्चन भी आ रहे हैं जो माइंड को विकसित करते हैं, ऐसे क्वेश्चन। चलिए आगे चलते हैं। नगरीय जीवन। फ्रेंड्स, नगरीय जीवन कैसा था हड़प्पा सभ्यता में? हड़प्पा सभ्यता में नगरीय जीवन कैसा था? हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहा करती होगी। हड़प्पा के जो नगर हैं वहाँ पर बड़ी हलचल रहा करती होगी। हड़प्पा के जो नगर है वहाँ पर बड़ी हलचल क्यों रही होगी? यहाँ पर ऐसे लोग रहते होंगे जो नगर की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते थे। मतलब कि यहाँ ऐसे लोग रहते होंगे जो नगर, नगर की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते होंगे। जैसे आजकल इंजीनियर हैं, इस तरह से पहले भी ऐसे लोग रहते थे। ये संभवतः यहाँ के शासक थे, वहाँ के शासक थे। यह भी संभव है कि ये शासक लोगों को भेजकर दूर दूर से धातु, बहुमूल्य पत्थर और अन्य उपयोगी चीज़ें मंगवाते थे। शायद शासक लोग खूबसूरत मनकों तथा चांदी, सोने चांदी से बने आभूषणों जैसी कीमती चीज़ों को अपने पास रखते होंगे। इन नगरों को में लिपिक भी होते थे। नगरों में क्या होते थे? लिपिक भी होते थे, जो मोहरों पर तो लिखते ही थे और शायद अन्य चीज़ों पर भी लिखते होंगे जो बच नहीं पाई हैं। <clears throat> इसके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहते थे, जो अपने घरों या किसी उद्योग स्थल पर इस तरह तरह की चीज़ें बनाते होंगे। लोग लंबी यात्राएं भी करते हों, करते थे और वहाँ से उपयोगी वस्तुएं लाते थे और साथ ही लाते थे सुदूर देशों के किस्से, कहानियाँ, मिट्टी के कई खिलौने भी मिले हैं जिनसे बच्चे खेलते होंगे। फ्रेंड्स देखिए, इसमें हड़प्पा सभ्यता में क्या क्या मिले हैं। फ्रेंड्स, इसमें जो शासक थे यहाँ के, वो दूर दूर सुदूर देशों में भेजते थे, दूर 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 भेजकर लोगों को, शासक लोगों को भेजकर धातु, बहुमूल्य पत्थर और अनुपयोगी चीज़ें मंगवाते थे और सोने चांदी से बने आभूषण जैसी कीमतों को अपने पास रखते होंगे। यहाँ पे लिपिक भी थे, एलडीसी बोलते ना आजकल, वो भी थे, लिपिक भी थे जो उन पर लिखते थे मोहरों पर। इसके अलावा जो शिल्पकार स्त्री पुरुष नगर में, नगरों में रहते थे, घरों या किसी स्थलों पर तरह तरह की चीज़ें बनाते थे, लंबी यात्राएं करते थे और वहाँ जो कहानियाँ किस्से थे अन्य देशों के उनको भी लाते थे और साथ ही सुदूर देशों के किस्से कहानियों को भी लाते थे। मिट्टी से बने खिलौने और भी मिले हैं वहाँ पर जिनसे बच्चे खेलते होंगे। नगरों में अब एक क्वेश्चन है जो दिमाग को घुमाने वाला है, इससे हमारा दिमाग मजबूत बनता है दोस्तों। नगरों में रहने, नगर में रहने वाले लोगों की एक सूची बनाओ, लोगों की एक सूची बनाओ। क्या इनमें से कुछ ऐसे लोग हैं जो मेहरगढ़ जैसे गांव में रहते थे? नगर में रहने वाले कुछ लोगों की सूची बनाओ। क्या इनमें से कुछ ऐसे लोग हैं जो मेहरगढ़ जैसे गांव में रहते थे? सबसे ऊपर मोहनजोदड़ो, जोदड़ो की एक सड़क और उसमें बना नाला। फ्रेंड्स, आप देख सकते होंगे ये मोहनजोदड़ो की सड़क है और इसमें बना है ये नाला। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें ये क्या बना है, नाला। ये जा रहा है, ये सड़क है और इसमें क्या बना है, नाला। इसमें एक कुआं भी है दोस्तों, देखिए यहाँ पर इसमें एक कुआं भी है और बाईं ओर नीचे हड़प्पा की मोहर भी है। ये देखिए हड़प्पा की मोहर। इस मोहर के ऊपर एक चिन्ह के चिन्ह एक खास लिपि में जो मोहर है, देखिए इसके ऊपर जो चिन्ह बन रहे हैं ये खास लिपि में बन रहे हैं। उपमहाद्वीप में पाए गए लेखन का प्राचीनतम उदाहरण है। विद्वानों से पढ़ने की कोशिश की लेकिन अभी तक यह नहीं पता चल पाया कि इसका अर्थ क्या है। दाईं ओर पके मिट्टी के खिलौने हैं जिनसे बच्चे खेलते होंगे। दोस्तों ये खिलौने हैं, पक्की मिट्टी के खिलौने हैं ये, जिनसे बच्चे खेलते होंगे। और ये हड़प्पा में एक मोहर है जिसमें कुछ खास लिपि में कुछ लिखा है, कुछ खास ही लिखा है इसमें, लेकिन अभी तक भी इसको कोई पढ़ नहीं पाया है। कोई भी विद्वान, कोई वैज्ञानिक, साइंटिस्ट कोई नहीं पढ़ पाया कि इसका अर्थ क्या होता है, क्या लिखा है ये। ये तो मिट्टी के खिलौने हैं ये बच्चों को खेलने के लिए। आगे चलते हैं दोस्तों, नगर और नए शिल्प, नगर और नए शिल्प। आओ आओ अब कुछ ऐसी, आओ अब कुछ दोस्तों, नगर और नए शिल्प, नगर और नए शिल्प। आओ अब कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में अध्ययन करें जो हड़प्पा के नगरों से प्राप्त हुई हैं। पुरातत्वविदों को जो चीज़ें वहाँ मिली हैं उनमें अधिकतर पत्थर, शंख, तांबे, कांसे, सोने और चांदी जैसी धातुओं से बनाई गई थी। तांबे और कांसे से औजार, हथियार, गहने और बर्तन बनाए जाते थे। सोने और चांदी से गहने और बर्तन बनाए जाते थे। यहाँ मिली सबसे आकर्षक वस्तुओं में मनके, बाट, फलक हैं। ऊपर के बाट को देखो, ये बाट हैं जो पत्थर के बाट होते हैं ना, अब भी रहते हैं पत्थर के बाट। कितने ध्यान से और उपयुक्त तरीके से इन बाटों को बनाया गया है। इन, इन्हें चर्ट पत्थर से बनाया गया है। <clears throat> इन्हें शायद बहुमूल्य पत्थर और धातुओं को तोड़ने के लिए बनाया गया हो। मध्य में बाएं मनके, इनमें से कई कार्नेलियन पत्थरों से बनाए गए थे। जो ये मनके हैं, जो हीरे जेवरात हैं, ये किससे बनाए गए थे? कार्नेलियन पत्थरों से। ये पत्थरों को काट और तराश कर मनके बनाए गए। इनके बीच छेद किए गए हैं, इनके बीच, इनके भीतर अंदर छेद किए गए हैं ताकि धागा डालकर माला बनाई जाए। मध्य में दाएं पत्थर के धारदार फलक, ये देखो ये हैं दाएं, दाईं ओर ये पत्थर के धारदार फलक हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की मोहरें बनाते थे। इन आयताकार पृष्ठ सत्ताईस मोहरों पर सामान्यतः जानवरों के चित्र मिले, मिलते हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग के डिजाइन किए हुए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। <clears throat> नीचे, नीचे आप देखें, आपको ये दिख रहा है ये इसके बारे में कढ़ाईदार वस्त्र, देखो इनके वस्त्रों पे कढ़ाई बन रही है, कढ़ाई है ना। कढ़ाईदार वस्त्र एक महत्वपूर्ण व्यक्ति की पत्थर से बनी मूर्ति जो मोहनजोदड़ो से मिली थी, इसमें उसे कढ़ाईदार वस्त्र पहने दिखाया गया है। अध्याय दो में तुमने जिन गांवों के बारे में पढ़ा, क्या वहाँ भी धातु का उपयोग होता था? क्या वे पत्थर के बाट बनाते थे? आपने वो अध्याय दो पढ़ा था, उसमें आप ज़रूर देखना अध्याय दो को। और दोस्तों यदि आपका कोई भी क्वेश्चन है, मैं आप कुछ पूछना चाहते हैं, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर फॉलो कर सकते हैं द GANESH MANDAWAT आईडी से। आपको लिंक अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन में और चैनल के अबाउट में मिल जाएगी। आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहाँ मैसेज कर सकते हैं।
संभवतः सात हज़ार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। सात हज़ार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। क्वेश्चन आ जाए, मेहरगढ़ है, वहाँ किसकी खेती होती थी? कपास की। मोहनजोदड़ो से कपड़े के टुकड़ों के अवशेष, चांदी के एक फूलदान के ढक्कन और कुछ अन्य तांबे की वस्तुओं से चिपके हुए मिले हैं। पकी मिट्टी तथा फेयंस से बनी तकलियां शोध कताई का संकेत देती हैं। चलिए आगे की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। आगे है, इनमें से अधिकांश वस्तुओं का निर्माण विशेषज्ञों ने किया था। विशेषज्ञ उसे कहते हैं जो किसी खास चीज़ को बनाने के लिए खास प्रशिक्षण लेता है, जैसे पत्थर तराशना, मनके चमकाना या फिर मोहरों पर पच्चीकारी करना आदि। पृष्ठ 28 पर देखें कि मूर्ति का चेहरा कितने आकर्षक ढंग से बनाया गया है। दोस्तों आपने देखा ना अभी मूर्ति का चेहरा देखिए कितनी अलग ही आकर्षक तरीके से बनाया गया है। क्या गढ़ाई की है, कढ़ाई की है दोस्तों, देखिए आप। पहले भी कितनी कलाकारी थी उस, और उसकी दाढ़ी कितनी अच्छी से दर्शाई गई है। आपने दाढ़ी देखी होगी उनकी, इस तरह से कितने प्यारे तरीके से दर्शाई गई है। यह किसी विशेषज्ञ मूर्तिकार का ही काम हो सकता है, हर व्यक्ति विशेषज्ञ नहीं हो सकता था। हमें यह पता नहीं है कि क्या सिर्फ पुरुष ही ऐसे कामों में प्रशिक्षण हासिल करते थे या फिर केवल महिलाएं। शायद कुछ महिलाएं पुरुषों दोनों ही इस काम को काम में दक्ष थे, मतलब अच्छा प्रसिद्ध थे, जानते थे। ये अभी तक ये पता नहीं है और पता भी नहीं रहेगा, क्योंकि पुरुष और महिलाएं कोई भी कर सकते हैं, दोनों कर सकते हैं। बिल्कुल शायद कुछ महिलाएं ही हों, पुरुष ज़्यादा हों, इस तरह भी करते होंगे। फेयंस, फेयंस। पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पर पाए जाते हैं, लेकिन फेयंस को कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है। बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण को गोंद में मिलाकर उनसे वस्तुएं बनाई जाती थी। उसके बाद उन वस्तुओं पर एक चिकनी परत चढ़ाई जाती थी। इस चिकनी परत के रंग प्राय नीले, हल्के समुद्री हरे रंग के होते थे। फेन से मन के मन के चूड़ियाँ, बाले और छोटे बर्तन बनाए जाते थे फेंस से। कच्चे माल की खोज में, कच्चे माल की खोज में। कच्चा माल उन पदार्थों को कहते हैं जो या तो प्राकृतिक रूप में मिलते हैं या फिर किसान या पशुपालक उनका उत्पादन करते हैं, जैसे लकड़ी या धातु के अयस्क प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल हैं। इनमें इनसे फिर कई चीज़ तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। मिसाल के तौर पर किसानों द्वारा पैदा किए गए कपास को कच्चा माल कहते हैं, जिससे बाद में कताई बुनाई करके कपड़ा तैयार किया जाता है। हड़प्पा में लोगों को कई चीज़ें वहीं मिलती थी, लेकिन तांबा, लोहा, सोना, चांदी और बहुमूल्य पत्थरों जैसे पदार्थों का वे दूर दूर से आयात करते थे।
कच्चे माल की खोज किस तरह की जाती थी? कच्चा माल किसे कहते हैं? उन पदार्थों को कहते हैं जो प्राकृतिक रूप से मिलते हों या फिर किसान या पशुपालक उनका उत्पादन करते हैं, जो या तो प्रकृति ने दिए हैं या किसान या पशुपालक, जैसे ऊन, किसान जैसे कपास वगैरह, इस तरह से। जैसे लकड़ी या धातुओं के अयस्क प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल हैं, इनमें फिर कई तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं और किसानों द्वारा पैदा किया जाता है। जैसे कपास, कपास को कच्चा माल कहते हैं, जिससे कताई बुनाई करके कपड़ा तैयार किया जाता है। हड़प्पा में लोगों को कई चीज़ें मिलती हैं, लेकिन तांबा, लोहा, चा, सोना, चांदी, बहुमूल्य पत्थरों जैसे पदार्थों को भी दूर दूर से आयात करते थे, मतलब और जगह विदेशों से लाते थे उनको। दोस्तों ये देखिए, हड़प्पा के लोग तांबे का आयात संभवतः आज के राजस्थान से करते थे। तांबा, तांबा जो अभी खेतड़ी झुंझुनू मिलता है वहाँ से करते थे। यहाँ तक कि पश्चिमी एशियाई देश ओमान से भी तांबे का आयात किया जाता था। कांसे, कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ मिलाई जाने वाली धातु टिन का आयात आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। सोने का आयात आधुनिक कर्नाटक और बहुमूल्य पत्थर का आयात गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। आप देख सकते हैं दोस्तों, चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह कैसे ले जाया जाता था। इन चित्रों को देखो, एक खिलौना है और दूसरी तरफ एक मोहर है। क्या तुम बता सकते हो कि हड़प्पा के लोग यातायात के लिए किन साधनों का प्रयोग करते थे? पिछले अध्यायों में क्या तुमको पहिए वाले वाहनों की जानकारी दी गई है? हाँ दोस्तों, पिछले अध्याय जरूर पढ़ें, इसलिए मैं बोलता हूँ पिछले अध्यायों को चैप्टर वाइज पढ़ना है और अपने चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बने रहें। आपको डेली कंप्लीट कोर्स कराया जाएगा एकदम निःशुल्क। लोग नगरों में रहने वाले वालों के लिए भोजन। लोग नगरों के अलावा गांवों में भी रहते थे, वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। लोग नगरों के अलावा गांवों में भी रहते थे, वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। किसान और चरवाहे ही इस शहरों में रहने वाले शासकों, लेखकों और दस्तकारों को खाने के सामान देते थे। पौधों के अवशेषों से पता चलता है कि हड़प्पा के लोग गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान, तिल, सरसों उगाते थे। जमीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग एक नई बात थी। हड़प्पा काल के हल तो नहीं बच पाए हैं क्योंकि वे प्राय लकड़ी से बनाए जाते थे। हड़प्पा काल के हल वे तो नहीं बच पाए हैं क्योंकि वे लकड़ी से बनाए जाते थे और लकड़ी तो तुम्हें पता है मिट्टी में दीमक लग जाती थी, गल जाती थी। लेकिन हल के आकार के खिलौने मिले हैं। इस क्षेत्र में बारिश कम होती है, इसलिए सिंचाई के लिए लोगों ने कुछ तरीके अपनाए होंगे। संभवतः संभवतः पानी का संचय किया जाता होगा।
और ज़रूरत पड़ने पर उससे फसलों की सिंचाई की जाती होगी, फसलों की सिंचाई की जाती होगी। हड़प्पा के लोग गाय, भैंस, भेड़, बकरियां पालते थे। हड़प्पा के लोग क्या क्या पालते थे? गाय, भैंस, भेड़, बकरियां पालते थे। बस्तियों के आसपास तालाब और चरागाह होते थे, लेकिन सूखे मवे महीनों में मवेशियों के झुंडों को चारा पानी की तलाश में दूर तक ले जाया जाता था। वे बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियां पकड़ते थे और हिरण जैसे जानवरों का शिकार भी करते थे। कौन? हड़प्पा सभ्यता के लोग। ये देखिए, ये हल इस तरह के हल होते थे वहाँ पर प्राय। ये खिलौना जैसा हल है ये। गुजरात में हड़प्पा कालीन नगर का सूक्ष्म निरीक्षण। गुजरात में कच्छ के इलाके में खदिर बेद के किनारे धोलावीरा नगर बसा था। कच्छ के इलाके में खदिर बेद के किनारे धोलावीरा नगर बसा था। वहाँ पानी, साफ पानी मिलता था। कहाँ पर? कच्छ के इलाके में। और ज़मीन उपजाऊ थी। और ज़मीन कैसी थी वहाँ? उपजाऊ, ज़मीन उपजाऊ थी। जहाँ हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त थे। जहाँ हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त थे, वहीं धोलावीरा नगर को तीन भागों में बांटा गया था। इसके हर हिस्से के चारों ओर पत्थर की ऊंची ऊंची दीवार बनाई गई। इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार थे। इस नगर में एक खुला मैदान भी था जहाँ सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते थे। यहाँ मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थर में खोदा पाया गया। इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लिए मुहर जैसी छोटी वस्तुओं के वस्तुओं पर पाए जाते हैं। <clears throat> गुजरात की खंबात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा लोथल नगर ऐसे स्थान पर बसा जहां कीमती पत्थर जैसा कच्चा माल आसानी से मिल जाता था। जो गुजरात में जो खंबात की खाड़ी है, गुजरात में खंबात की खाड़ी में कौन सी नदी मिलती है? साबरमती। कौन सी नदी मिलती है? साबरमती खंबात की खाड़ी में। <clears throat> और साबरमती की एक उपनदी है, उसके किनारे कौन सा शहर बसा है? लोथल। लोथल नगर रो ये लोथल नगर ऐसे स्थान पर बसा था जहाँ कीमती पत्थर जैसा कच्चा माल आसानी से मिल जाता था। यह पत्थरों, शंखों और धातुओं से बनाई गई चीज़ों का एक महत्वपूर्ण केंद्र था लोथल नगर। इस नगर में एक भंडार गृह भी था। इस भंडार गृह से कई मोहरें और मुद्रांकन मोहरबंदी गीली मिट्टी पर दबाने से उनकी छाप मिली हैं। लोथल का बंदरगाह, यह बड़ा तालाब लोथल का बंदरगाह रहा होगा जहां समुद्र के रास्ते आने वाली नावें रुकती थी। संभवतः यहाँ माल चढ़ाया उतारा जाता है। ये देखो लोथल का बंदरगाह। दोस्तों आपको दिखाई दे रहा होगा लोथल का बंदरगाह। <clears throat> चलिए आगे चलते हैं। ये बड़ा, बड़ा तालाब था वहाँ पर, ये जो लोथल का बंदरगाह रहा होगा। यहाँ पर एक इमारत मिली है जहाँ संभवतः मनके बनाने का काम होता था। पत्थरों के टुकड़े, अधबने मनके, मनके बनाने वाले उपकरण और तैयार मनके भी यहाँ मिले हैं लोथल में। मुद्रा, मुहर और मुद्रांकन या मुहरबंदी। मुहरों का प्रयोग सामान सामान से भरे उन डिब्बों या थैली को चिन्हित करने के लिए किया जाता होगा जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। थैले को बंद करने के बाद उनके मुहानों पर गीली मिट्टी पोत कर उन पर मोहर लगाई जाती थी। मोहर की छाप को मोहरबंदी कहते हैं। अगर यह छाप टूटी हुई नहीं होती थी तो यह साबित हो जाता था कि सामान के साथ छेड़छाड़ नहीं हुई है। आज भी मोहर का प्रयोग होता है। पता लगाओ कि मोहरों का उपयोग किस लिए किया जाता है। दोस्तों पता लगाओ कि मोहरों का उपयोग किस लिए किया जाता है। किस लिए किया जाता होगा? कुछ अनाज वगैरह लेने के लिए, कुछ सामान लेने के लिए, एक मोहर से दूसरी मोहर देना, इतने मोहर में इतना सामान, इस तरह से किया जाता होगा। सभ्यता के अंत का रहस्य। सभ्यता के अंत का रहस्य। लगभग उनतालीस साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। अचानक के लोगों ने इन नगरों को छोड़ दिया। जो सभ्य ये नगर थे, लोथल वगैरह, हड़प्पा, सभी नगर थे, इनको लोगों ने अचानक छोड़ दिया। लेखन, मोहरें, बाटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर दूर तक कच्चे माल का आयात काफ़ी कम हो गया। कच्चा माल लेते थे मोहरों के बदले, बंद हो गया, आयात भी बहुत कम हो गया। मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरे के ढेर बनने लगे। ऐसा क्यों हुआ अचानक से? जल निकास प्रणाली नष्ट हो गई, जल कहाँ जाए, नाली फाली सब नष्ट, और सड़कों पर झुग्गी नुमा घर बनाए जाने लगे। ये क्या हुआ दोस्तों अचानक ऐसा? उनतालीस सौ साल पहले एक बहुत ही बड़ा बदलाव हुआ था। यह सब क्यों हुआ कुछ पता नहीं। कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियाँ सूख गई थी, अन्य का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया था। इसका कारण ये हो सकता है कि ईंट पकाने के लिए ईंधन की ज़रूरत पड़ती थी। इसके अलावा मवेशियों के बड़े बड़े झुंडों से चारागाह और घास वाले मैदान समाप्त हो गए होंगे। कुछ इलाकों में बाढ़ आ गई, लेकिन इन कारणों से यह स्पष्ट नहीं हो पाता कि सभी नगरों का अंत कैसे हो गया, क्योंकि बाढ़ और नदियों के सूखने का असर कुछ ही इलाकों में हुआ है, हुआ होगा। ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया। जो भी हुआ, परिवर्तन का असर बिल्कुल साफ दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की बस्तियां उजड़ गई थी, उजड़ गई थी सिंध और पंजाब की बस्तियां। कई लोग पूरब और दक्षिण के इलाके इलाकों में नई और छोटी बस्तियों में जाकर बस गए। लगभग चौदह साल चौदह सौ साल बाद नए नगरों का विकास हुआ। चौदह सौ साल बाद नए नगरों का विकास हुआ। इनके बारे में तुम अध्याय पाँच और आठ में पढ़ेंगे। दोस्तों हम अध्याय पाँच और आठ में पढ़ेंगे कि नगरों का विकास कैसे हुआ था। आप ज़रूर देखना उसको। अभी हम अभी हम पढ़ते हैं आगे इस पार्ट को। अपन आपको पूरा कंटेंट दिया जाएगा, आप बेझिझक करें, अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपके दोस्तों को शेयर कर दें, बस इतनी सी आपसे रिक्वेस्ट है। और अपनी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने Telegram channel target with Ganesh and Instagram पर फॉलो कर लें आप टार द GANESH MANDAWAT नाम से। अन्यत्र अपने एटलस, एटलस में मिस-, मिस्र ढूंढो। मिस्र नील नदी के आसपास वाले इलाके को छोड़कर मिस्र का अधिकांश भाग रेगिस्तान है। आपको एटलस में मिस्र ढूंढना है। मिस्र, मिस्र मतलब इजिप्ट देश। लगभग पाँच हज़ार दोस्तों आप एटलस लेकर के बैठें, एटलस में आपको अलग-अलग चीज़ें बताई जाती हैं। आप वर्ल्ड का और इंडिया का एटलस लेकर के बैठें, अपने एटलस में मिस्र ढूंढो। इजिप्ट नील नदी के आसपास वाले इलाकों को छोड़कर मिस्र का अधिकांश भाग रेगिस्तान है। लगभग पाँच हज़ार साल पहले मिस्र में शासन करने वाले राजाओं ने सोना, चांदी, हाथी दांत, लकड़ी और हीरे जेवरात लाने के लिए अपनी सेनाएं दूर दूर तक भेजी। इन्होंने बड़े-बड़े मकबरे बनाए जिन्हें पिरामिड के नाम से जाना जाता है, जिन्हें पिरामिड के नाम से जाना जाता है। राजाओं के मरने पर उनके शवों को इन्हीं पिरामिडों के में दफनाकर सुरक्षित रखा जाता था। इन शवों को ममी कहा जाता है। ममी, इन ये पिरामिड्स देख रहे हैं आपको मिस्र में, इजिप्ट में। इन ये कहाँ पाए जाते हैं? मिस्र में। इनको क्या कहा जाता है? ममी। इनके उनके शवों के साथ और भी अनेक चीज़ें दफनाई जाती थी। इनमें खाद्यान्न, पेय, वस्त्र, गहने, बर्तन, वाद्य यंत्र, हथियार और जानवर भी शामिल हैं। कभी-कभी सबके साथ उनके सेवक और सेविकाओं को भी दफना दिया जाता था। उनको जो कोई शासन करते थे राजा वगैरह, उनके जो सेवक थे, सेविकाएं थी, उनको भी दफना दिया जाता था। लोगों की सोच ऐसी थी कि इनकी सेवा ये वहीं जाकर करेंगे। लोग समझते थे इंसान मरने के बाद भी जीवित रहता है, उसका जन्म लेता है वो। दुनिया के इतिहास में शवों को दफनाने की परंपरा को देखते हुए मिस्र में सबसे ज़्यादा धन दौलत खर्च किया जाता था। सबसे ज़्यादा धन दौलत कहाँ किया जाता था? मिस्र में। पाँच हज़ार साल में शासन करने वाले राजाओं ने पाँच लगभग पाँच हज़ार साल पहले मिस्र में शासन करने वाले राजाओं ने सोना, चांदी, हाथी दांत, लकड़ी, हीरे जवाहरात, सेनाएं दूर दूर तक भेजी। इन्होंने बड़े बड़े मकबरे बनवाए जिन्हें पिरामिड का नाम से जाना जाता है। दोस्तों चलिए आगे चलते हैं। दोस्तों क्वेश्चन है, क्या तुम्हें लगता है कि मरने के बाद इन राजाओं को इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती होगी? बिल्कुल दोस्तों नहीं पड़ती होगी, क्योंकि जो इंसान मर जाता है उसको क्या ज़रूरत पड़ती होगी। लेकिन लोगों की सोच थी पहले। कल्पना करो, तुम अपने माता पिता के साथ चार हज़ार साल पहले लोथल से मोहनजोदड़ो की यात्रा कर रहे हो। ये बताओ कि तुम यात्रा कैसे करोगे? तुम्हारे माता पिता यात्रा के लिए अपने साथ साथ क्या ले जाएंगे? मोहनजोदड़ो में तुम क्या देखोगे? दोस्तों यात्रा या तो कोई साधन होगा उससे करेंगे, या साधन नहीं होगा तो पैदल करेंगे, घुड़सवारी कुछ तो होगा। और साथ में खाने पीने मतलब डेली जो काम में आते हैं चद्दर, उनको लेकर के जाएंगे सोने के लिए। ये क्वेश्चन है, आप इनको कर सकते हैं। जैसे कि तांबा कहाँ मिलता है राजस्थान में, सोना कहाँ मिलता है कर्नाटक में, और टिन कहाँ मिलता है, बहुमूल्य पत्थर कहाँ मिलते हैं, इस तरह से मिलाने हैं। जैसे टिन कहाँ मिलता है, टिन अफगानिस्तान में मिलता है, बहुमूल्य पत्थर गुजरात में मिलता है, इस तरह से दोस्तों। इन सबको इस तरह से पढ़ें अच्छी तरह से, और चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें। <clears throat> कुछ महत्वपूर्ण तिथियां आपको बताते हैं। मेहरगढ़ में कपास की खेती कब होती थी? कपास की खेती लगभग सात हज़ार साल पहले। नगरों का आरंभ कब हुआ? सैंतालीस सौ साल पहले। हड़प्पा के नगरों के अंत की शुरुआत लगभग उनतालीस सौ साल पहले हुई और नगरों का विकास कब हुआ? लगभग पच्चीस सौ साल पहले से। दोस्तों ये प्रश्न है, ये प्री मेंस मेंस एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे अपन चैप्टर चार को पढ़ाई करेंगे, आप जब तक बने रहें फ्रेंड्स। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। Thanks for watching the video.